Hey guys, I welcome you all to Unacademy CA Foundation YouTube channel. सबसे पहले जो लोग मुझे नहीं जानते उनको बता दूं कि I am Mohnish Vora, I am a chartered accountant and दोस्तों मैं आप सबको CA Foundation का इकोनॉमिक्स एंड BCK ये सब्जेक्ट पूरा पढ़ाता हूं हमारे इस Unacademy के platform पे। दोस्तों आज हम हमारे इस एक वीडियो में इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है price determination in different markets, इसका यूनिट नंबर 1 एंड यूनिट नंबर 2, ये दोनों यूनिट्स को एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं। अगर आपने इस चैप्टर को पहले कभी भी नहीं पढ़ा तो भी आप इस वीडियो को देख के ये यूनिट्स को यहां पे कवर कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखते हैं बेटा इकोनॉमिक्स चैप्टर नंबर 4 जो है इसमें वैसे टोटल 3 यूनिट्स है, है ना। सो अभी ये पहला वीडियो है जिसमें आपको यूनिट 1 और यूनिट 2 के क्लासेस मिलेंगे। सो अराउंड 2.5 से 3 घंटे का होगा ये सेशन। एंड then आएगा बेटा यूनिट 3, इसका अलग से मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा इसका यूनिट 3 का, वो भी इस प्रकार का वीडियो बनाऊंगा जिसमें बहुत अच्छी तरीके से हम पूरे यूनिट 3 को कवर करेंगे। सो, आज इस वीडियो में यूनिट 1 और यूनिट 2 ये दोनों आपका कवर हो जाएगा। अगर पहले नहीं पढ़ा है फिर भी आप इस वीडियो को देख के कवर कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आपको क्या करना है, आपको मुझे फॉलो कर लेना है Unacademy ऐप पे। मुझे फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। आपको मेरी कम्युनिटी टैब को भी ज्वाइन कर लेना है, ये Unacademy ऐप पे होती है कम्युनिटी टैब, इसको भी, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। मैं जितने भी ये फ्री सेशंस लेता हूं उसकी लिंक मिल जाती है बेटा यहाँ पे bit.ly/mbsunacademy, ये मेरी वीडियो लाइब्रेरी की लिंक है, ये भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डलवा दिया, ठीक है। और Unacademy में कोई भी आपको Subscription लेना हो तो आप MVSIR कोड यूज कर सकते हैं Subscription लेने के लिए। दोस्तों Unacademy में प्लस आइकॉनिक का आप Subscription ले सकते हैं, दोनों में सेम क्लासेस होते हैं, लेकिन प्लस में आपको मिलते हैं PDF notes, live classes and iconic में आपको प्लस के बेनिफिट्स के साथ साथ एडिशनल बेनिफिट्स मिलते हैं जैसे one to one life mentorship, printed books etcetera. तो अभी दिवाली का बिगेस्ट ऑफर आया है Unacademy का, आपको 25% ऑफ अभी Unacademy पे मिलेगा अगर आप, अगर आप Subscription लेते वक्त CA Foundation या CA इंटर का Subscription ले रहे हैं तो CA Foundation के लिए आपको ये वाला स्पेसिफिक कोड यूज करना है, और अगर CA इंटर का लेना है तो ये वाला कोड आपको यूज करना है। ये कोड्स को यूज करके ही आपको 25% ऑफ मिल सकता है Unacademy के Subscriptions पे। ये जो कोड्स है ना बेटा, ये ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 2022, ये 3 दिन ही ये वाला कोड, क्या बताइए, ये कोड्स वैलिड रहेंगे, ये 3 दिन ही क्या बताइए ये आपको ऑफर मिलेगा, ठीक है। सो अभी हमारा जो है ये बैचेस खत्म हो चुके हैं Unacademy प्लस पे, एंड आरटीपी एमटीपी बैच ये अभी चल रहा है जिसमें हमारी पूरी टीम Unacademy की आपको पढ़ा रही है, तो आप जरूर आके क्या बताइए हमारे बैचेस को देख सकते हैं।
Right, so thank you so much. And क्या बताइए, चलिए अब स्टार्ट करते हैं Economics Chapter 4 का Unit 1 पहले स्टार्ट करेंगे, वो होते ही Unit 2 में स्टार्ट कर दूंगा और इस वीडियो में हम ये दो यूनिट करेंगे। अगला एक और वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको Unit 3 कराऊंगा, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बेटा जो कॉन्सेप्ट हमारे इस, आ, हमारे इस चैप्टर में आता है, सबसे पहला कॉन्सेप्ट आता है बेटा कि प्राइस है ना, प्राइस का कॉन्सेप्ट कहां से आता है कि what is price है ना। तो प्राइस को समझाने के लिए, प्राइस का मतलब क्या होता है ये समझाने के लिए इंस्टीट्यूट ने आपको बताया कि देखिए यार, देखिए सुनिए बात ध्यान से, बोलते हैं दो टाइप के गुड्स होते हैं, एक होते हैं फ्री गुड्स, एक होते हैं इकोनॉमिक गुड्स। फ्री गुड्स ऐसे गुड्स होते हैं बेटा जो फ्रीली अवेलेबल है, जिसके लिए हमें किसी को भी कुछ पेमेंट नहीं करना पड़ता, which are free and have zero price, उसे फ्री गुड्स बोलते हैं। तो क्या है इसका एग्जाम्पल, जैसे कि हवा, सनलाइट एटसेट्रा। मैं हमेशा बच्चों को बोलता हूं कि गहरी सांस लेके देखो, क्या आपने किसी को पेमेंट किया इसके लिए? नहीं, फुकट में है, तो वही तो है एयर, फ्री गुड। वैसे ही इकोनॉमिक गुड्स जो है, economic goods are scarce in relation to their demand and have an opportunity cost, है ना। तो इकोनॉमिक गुड्स को खरीदने के लिए आपको मार्केट में क्या देना पड़ता है, उसके लिए कुछ पैसा देना पड़ता है। तो वो जो पैसा आप देते हैं उस इकोनॉमिक गुड को खरीदने के लिए, उसे ही हम प्राइस बोलते हैं। तो कोई भी चीज जो हम मार्केट में जाके खरीदते हैं, बेचते हैं, उसे हम इकोनॉमिक गुड्स बोलते हैं। और इकोनॉमिक गुड्स को खरीदने के लिए जो हम मार्केट में पैसा देते हैं उसे ही उसकी प्राइस बोलते हैं। बोलते हैं कि इकोनॉमिक गुड्स में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है। जैसे अगर मेरे पास दस हजार रुपए है और अगर दस हजार रुपए में मैंने मोबाइल फोन खरीद लिया, अगर दस हजार रुपए का मैंने मोबाइल फोन खरीद लिया, तो वही दस हजार रुपए से अब मैं कपड़े नहीं खरीद पाऊंगा। तो हमेशा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इन्वॉल्व होता है इकोनॉमिक गुड्स के केस में। तो बोलते हैं प्राइस क्या है, बोलते हैं price is the quantity of money necessary to acquire a good और अ सर्विस। एकदम चिल्टू बात है। नेक्स्ट बात बेटा इसमें आती है, देखेंगे value in use versus value in exchange. Value in use versus value in exchange. बोलते हैं वैल्यू इन यूज का मतलब क्या है, it refers to the usefulness और द यूटिलिटी और the attribute which a thing may have to satisfy human needs. जैसे कि बेटा मैंने बोला कैलकुलेटर, कैलकुलेटर का वैल्यू इन यूज क्या है, बोलते हैं कैलकुलेटर को हम यूज कर सकते हैं कैलकुलेशन करने के लिए, है ना। तो एग्जाम्स में हमारे कैलकुलेशन को आसान बनाने में हेल्प करता है कैलकुलेटर। तो उसका वैल्यू इन यूज क्या है बताइए, कि वो हमें कैलकुलेशन में हेल्प करता है। वैल्यू इन एक्सचेंज क्या है, कि अगर मुझे कैलकुलेटर को मार्केट में जाके खरीदना है, वो होता है वैल्यू इन एक्सचेंज। तो देखो क्या लिखा है, value in exchange is the economic value, is the amount of goods और service which may, which we may obtain in the market in exchange of a particular thing. मतलब पैसा देके हम जब एक कैलकुलेटर खरीदते हैं, कितना पैसा दिया एक कैलकुलेटर के लिए, वो उसकी वैल्यू इन एक्सचेंज बताता है। मतलब कि बेटा प्लीज बात को समझना कि जैसे मेरी बात थी, सुनिए ध्यान से, अगर एक कैलकुलेटर बेटा आता है तीन सौ रुपए का, है ना, अगर तीन सौ रुपए का एक कैलकुलेटर आता है तो मुझे एक बात बताइए, अगर मैं कैलकुलेटर खरीदने जाऊँ तो मुझे भी तीन सौ का मिलेगा, अगर सम्यक कैलकुलेटर खरीदने जाए उसको भी तीन सौ का मिलेगा, अगर क्रिश खरीदने जाए उसको भी तीन सौ का मिलेगा। समझ में आ रहा है? अच्छा, वैसे ही वैल्यू इन यूज, जैसे हमने क्या बोला वैल्यू इन एक्सचेंज ना, ये बार बार बदलता नहीं है, ये सब लोगों के लिए सेम रहता है, लेकिन वैल्यू इन यूज जो है ये अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग होता है। जैसे कि बेटा समझो आप एक सीए स्टूडेंट हैं, तो सीए स्टूडेंट के लिए कैलकुलेटर की वैल्यू इन यूज बहुत ज्यादा है, लेकिन इन, इनके ही कंपैरिजन में अगर कोई व्यक्ति है बेटा जो डॉक्टर की पढ़ाई कर रहा है, जो एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहा है, तो एमबीबीएस की पढ़ाई में आपको कैलकुलेटर का उतना ज्यादा यूज कंपैरेटिवली नहीं होता है। तो हम क्या बोलेंगे कि सीए स्टूडेंट के लिए, सीए स्टूडेंट के लिए कैलकुलेटर का वैल्यू इन यूज ज्यादा है, लेकिन एक एमबीबीएस के स्टूडेंट के लिए कैलकुलेटर का यूज उतना ज्यादा नहीं होता। तो हम बोलेंगे वैल्यू इन यूज जो है ना, ये अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग होता है, लेकिन वैल्यू इन एक्सचेंज सबके लिए सेम होता है। समझ में आ रहा है? तो हमारा वैल्यू इन यूज चूंकि ये बार-बार बदलता है, इसलिए हम वैल्यू इन यूज की बातें इकोनॉमिक्स में नहीं करते। इस चैप्टर में हम इस चैप्टर में वैल्यू इन एक्सचेंज की बात करते हैं, मतलब प्राइस की बात करते हैं कि किसी प्रोडक्ट को खरीदने के कितना प्राइस देना पड़ेगा, हम उसकी बात करते हैं। हम वैल्यू इन यूज की बात इस चैप्टर में नहीं करते। दूसरी बात बोलते हैं in economics we are only concern with the exchange value. बहुत बार लोग ना सेंटिमेंटल वैल्यू भी जोड़ देते हैं, है ना। जैसे कि, जैसे कि बेटा समझो, जैसे कि बेटा समझो, हाँ प्लीज ध्यान देंगे, जैसे कि सुनिए ना प्लीज, जैसे कि अभिषेक ने, अभिषेक ने क्रिश को बोला, अभिषेक ने क्रिश को बोला कि क्रिश अपनी ये कार मुझे दे दे। अभिषेक ने क्रिश को बोला कि क्रिश ये कार मुझे दे दे, जिंदगी भर तू जो बोलेगा मैं वो करूँगा, तू जो काम बोलेगा वो करूँगा। अब इसने जो इन रिटर्न जो कंसिडरेशन दिया है कि आप जो बोलेंगे वो काम करेंगे, इसकी कोई वैल्यू निकाल सकते क्या अपन? नहीं। तो ये सब चीजों की बात हम इकोनॉमिक्स में नहीं करते। ये क्या है, बोलते हैं consideration such as sentimental value mean little in a market economy. इसका कोई सेंस नहीं है मार्केट इकोनॉमी में, हम इसको कंसिडर नहीं करते हैं, है ना, क्योंकि बहुत ही सब्जेक्टिव होता है चीज ऐसा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बेटा meaning of a market. Market क्या होता है? बोलते हैं मार्केट कोई भी ऐसी जगह है, it is a collection of buyers and sellers with potential to trade, है ना। ऐसी जगह है जहां पे बायर्स एंड सेलर्स आके मिलते हैं एंड सेल हुआ, मतलब देर क्या लिखा है, पोटेंशियल टू ट्रेड, मतलब जरूरी नहीं कि हमेशा ट्रांजैक्शन हो। जैसे समझो आप अगर मॉल में घूमने जाते हैं, ठीक है, तो ज्यादातर टाइम आप मॉल में टाइम पास करने जाते हैं, है ना, एसी की हवा मिल रही है, टाइम पास करो। तो हम क्या विंडो शॉपिंग करने जाते हैं। तो जब आप विंडो शॉपिंग करने जा रहे हैं मॉल में, विंडो शॉपिंग मतलब क्या, बस चीजों को देखने का, खरीदने का नहीं। तो क्या हुआ, आप गए मार्केट में, बायर एंड सेलर मिले, लेकिन ट्रेड हुआ नहीं। तो क्या उसको मैं, उस मॉल को मैं मार्केट नहीं बोलूँगा क्या, उसको भी मार्केट बोलूँगा। समझो आप मॉल में गए, आप, आपने कोई चीज खरीद ली तो भी वो मार्केट ही कहलाएगा। तो बोलते क्या कि collect, market is a collection of buyers and sellers with the potential to trade, मतलब ट्रेड हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, ऐसा बोला जा रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते नेक्स्ट बोलते हैं market need not be formal और held in a particular place. बेटा आजकल टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा अपडेटेड हो चुकी है कि अब जरूरी नहीं कि हमारा मार्केट कोई एक पर्टिकुलर जगह पे हेल्ड हो, है ना। अब, अब आजकल क्या होता है, अब घर पे बैठे बैठे चीजें ऑनलाइन भी तो ऑर्डर कर सकते हैं, कहीं पे जाने की जरूरत थोड़ी ना पड़ती है। तो बोलते हैं अब आजकल ऐसा जरूरी नहीं कि मार्केट कोई पर्टिकुलर जगह पे ही होता है जहाँ पे जाके ही आप चीजें खरीद सके। तो जरूरी नहीं कि आजकल सिर्फ फिजिकल फॉर्म में मार्केट हो, ऑनलाइन मार्केट भी होता है। जैसे आप सबको पता है Quikr, OLX, Flipkart, Amazon etcetera. समझ में आ रहा है? आगे फिर बात आती है बेटा elements of market. Elements of market मतलब क्या, मार्केट के ऐसे कौन से फीचर्स हैं जिसके बगैर मार्केट हो ही नहीं सकता, बन ही सकता। मतलब कि important, important components of market, उसे बोलते हैं एलिमेंट। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्या बताइए फास्ट, कंपोनेंट्स ऑफ मार्केट क्या है, बोलते हैं बायर्स एंड सेलर्स के। ऑब्वियस सी बात है, अगर बायर्स एंड सेलर्स होंगे तो ही मार्केट फॉर्म हो सकता है। नेक्स्ट, अ प्रोडक्ट और अ सर्विस। बेटा बायर और सेलर मिलके अंताक्षरी तो खेलेंगे नहीं, वो प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदने बेचने की बात करेंगे। हाँ नेक्स्ट फिर आता है बार्गेनिंग फॉर अ प्राइस। ये बहुत बच्चों को दिक्कत होती है बार्गेनिंग वाले शब्द से, क्योंकि हमको लॉजिक नहीं बता रहा था। हम क्या बताइए, कॉमन सेंस की, कॉमन सेंस भी नहीं बोलना चाहिए इसको, कॉमन पार्लांस बोलना चाहिए कि जो लेमैन जिस लैंग्वेज में बात करते हैं हमको वही मतलब पता रहता है। तो बार्गेनिंग का मतलब हमें लगता है डिस्काउंट मांगना, लेकिन बार्गेनिंग का एक्चुअल मतलब होता है power to influence the price. तो बोलते हैं हर एक मार्केट में या तो बायर के पास हो सकता है प्राइस को इन्फ्लुएंस करने का पावर, प्राइस को बदलने का पावर, या सेलर के पास हो सकता है प्राइस को बदलने का, प्राइस को चेंज करने का पावर। समझ में आ रहा है? जैसे मोनोपोली मार्केट में सेलर के पास होता है बार्गेनिंग पावर मोनोपोली मार्केट में। जैसे परफेक्ट कंपटीशन में सेलर के पास कोई बार्गेनिंग पावर नहीं होता, सेलर चाह के भी प्राइस नहीं बदल सकता, समझा? तो बोला है मार्केट में बायर एंड सेलर होना चाहिए, एक प्रोडक्ट या सर्विस होना चाहिए जो खरीदना बेचना चाहते हो, बार्गेनिंग फॉर अ प्राइस होनी चाहिए, या तो सेलर के पास या तो बायर के पास होगा bargaining power, power to influence the price, power to affect the price, power to change the price, bargaining power. आगे knowledge about the market condition. बेटा ये क्या है, ये हम जनरली ऐसा अज्यूम करते हैं कि हम हमेशा रैशनल बायर एंड सेलर की बात कर रहे हैं। रैशनल मतलब क्या, ऐसा व्यक्ति जिसको सारी नॉलेज है मार्केट के बारे में, उसे पता है कि कौन सा प्रोडक्ट कहां पे कितने रुपए का मिल सकता है। And finally one price for a product और अ सर्विस। ऑब्वियसली एक गिवन पॉइंट ऑफ टाइम पे एक प्रोडक्ट का एक ही प्राइस होना चाहिए, ये कॉमन सेंस की बात है। अगर मैं मार्केट में गया एंड मैंने बोला कि ये मुझे मोबाइल चाहिए, तो दुकानदार ने बोला ठीक है ये मोबाइल फोन पचास हजार का, साठ हजार का, अस्सी हजार का, तुमको जो प्राइस देना है दे दो। ऐसा होता है? <laughs> अरे एक चीज का एक ही प्राइस होगा ना एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, बस वही चीज यहां पे बोल रहा है। एलिमेंट्स ऑफ मार्केट। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बात आती है बेटा classification of market, very very important, सबसे इंपॉर्टेंट Unit 1 का जो टॉपिक है वो यही है, क्लासिफिकेशन ऑफ मार्केट्स। यस, यहां तक बातें समझ में आ रही है या नहीं, या नहीं मुझे प्लीज बताएंगे फास्ट। ओके, आगे बढ़ते हैं। सो देखेंगे सबसे पहले आता है बेटा जनरल क्लासिफिकेशन, कि जनरल वे में मैं मार्केट को कैसे क्लासिफाई करूं। तो जनरल वे में हम मार्केट को क्लासिफाई कर सकते हैं इन फॉर्म ऑफ क्या, प्रोडक्ट मार्केट या फैक्टर मार्केट, है ना। तो जनरल क्लासिफिकेशन है प्रोडक्ट मार्केट, फैक्टर मार्केट। फिर आता है ज्योग्राफिकल, ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर क्लासिफिकेशन, जैसे कि local market, regional market, national market, international market. फिर आता है टाइम के बेसिस पे very short period, short period, long period, very long या सेक्युलर पीरियड मार्केट। फिर आता है नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन, स्पॉट या कैश मार्केट, फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट। फिर आता है रेगुलेशन के बेसिस पर regulated market, unregulated market, volume of business में wholesale market, retail market and type of competition में perfectly competitive, imperfectly competitive and इसके अंदर आता है फिर मोनोपोलिस्टिक, मोनोपोली एंड ओलिगोपोली। ठीक है, यस, ये क्या है, एक, एक ब्रॉड चार्ट है, एक सिंगल चार्ट है जिसमें मैंने टाइप्स है ना क्लासिफिकेशन मार्केट का बनाया है। अब हम एक एक को यहां पे डिटेल में देखेंगे, प्लीज ध्यान दीजिए। डिटेल में मतलब रिवाइज करेंगे। आइए, यस प्लीज ध्यान देंगे, चलिए प्लीज ध्यान देंगे। हाँ, तो यहां पे देखेंगे बेटा सबसे पहला क्या है बताइए। यहां पे सबसे पहला प्रोडक्ट मार्केट बोलते हैं। प्रोडक्ट मार्केट मतलब क्या, अब सुनना, इसके लिए जो डायग्राम बना है ये डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। देखो ये क्या है बेटा, ये एक बिजनेस फर्म है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या करते हैं, अपने गुड या सर्विस को बनाने के लिए उनको कुछ इनपुट लगते हैं, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन लगते हैं। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो है जिस मार्केट से, जिस मार्केट से इनपुट्स खरीदता है, जिस मार्केट से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन खरीदता है उसे फैक्टर मार्केट बोलते हैं। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगा, फैक्टर मार्केट से इनपुट लाएगा अपने बिजनेस में, ये इनपुट पे प्रोसेसिंग करेगा, इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करेगा। अब ये आउटपुट जो फाइनल गुड या सर्विस बन चुका है इसको बेचेंगे कहां? तो बोलते हैं जब हम फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को बेचते हैं तो उसे बेचा जाता है बेटा हमारे प्रोडक्ट मार्केट के अंदर। क्या बात समझ में आ रही, क्या बोल रहा हूं? उसे बेचा जाता है हमारे प्रोडक्ट मार्केट के अंदर, है ना। तो देखिए ध्यान देंगे, प्रोडक्ट मार्केट क्या होता है, द मार्केट। तो product market allocate goods to consumers, मतलब प्रोडक्ट मार्केट से कंज्यूमर्स को अपने फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज मिलते हैं, है ना। तो बोलते हैं it is market for goods and services in which households buy goods and services they want from firms. And factor market क्या होता है, बोलते हैं फैक्टर मार्केट है, होता है जहां पे फर्म्स बाय करते हैं रिसोर्सेज यहां से, जैसे कि लैंड, लेबर, कैपिटल एटसेट्रा, तो प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज, है ना। तो factor market allocates productive resources to producers, है ना। तो फैक्टर मार्केट में हम जब हमारे इनपुट को खरीदते हैं तो जिस प्राइस पे हम इनपुट को खरीदते हैं उसे हम बोलते हैं फैक्टर प्राइस। तो factor market, product market. Next फिर हम बात करेंगे बेटा classification on the basis of geographical area. Classification on the basis of geographical, geographical area, please ध्यान देंगे। तो इसमें टोटल चार टाइप होते हैं, मैंने आपको बताया था, एक बार क्विकली बता देता हूं वापस से क्या है चार type. Local market, regional market, national market, international market, है ना। तो चलिए ध्यान देंगे, सबसे पहले लोकल मार्केट। लोकल मार्केट, अब देखो जितना मैं बोल रहा हूं उतना याद रखेंगे, ठीक है। हाँ, जितना मैं बोल रहा हूं उतना प्लीज याद रखेंगे, यहां पे प्लीज ध्यान दीजिए। लोकल मार्केट, लोकल मार्केट मतलब बेटा सुनना बात ध्यान से कि ये जब हमें क्लासिफिकेशन बुक में दिया है ना, तो इंस्टीट्यूट ने बुक में ही लिखा हुआ है। क्या लिखा है इंस्टीट्यूट ने बुक में? इंस्टीट्यूट ने बेटा बुक में लिखा है कि अब ये क्लासिफिकेशन आउटडेटेड हो चुका है, मतलब आज के जमाने में ये क्लासिफिकेशन उतना रेलेवेंट नहीं है, पर आपके बुक में दिया है तो पढ़ लो बस, ठीक है। इंस्टीट्यूट खुद ही बोलता है कि ये आजकल, ये क्लासिफिकेशन आजकल ये आउटडेटेड हो चुका है, लेकिन फिर भी अब इसे पढ़ने के लिए याद रखेंगे कि एमसीक्यू कैसा आएगा। आपको पूछेंगे लोकल मार्केट में हम कैसे गुड्स बेच सकते हैं, तो बोलते हैं when buyers and sellers are limited to a local area और रीजन। बोलते हैं जनरली क्या होता है कि जब हमारे बहुत ज्यादा पेरिशेबल, हाईली पेरिशेबल गुड्स होते हैं। अब पेरिशेबल गुड मतलब क्या, ऐसा कोई गुड जो जल्दी खराब हो जाए उसे पेरिशेबल गुड बोलते हैं। तो जो हाईली पेरिशेबल गुड्स होते हैं वो गुड्स को अगर मैं लम, अगर उन गुड्स को मैं क्या करूं बताइए, अगर उन गुड्स को मैं बहुत दूर जाके बेचूंगा दूसरे कंट्री में, दूसरे सिटी में, तो उतने टाइम पीरियड में वो गुड्स खराब हो जाएंगे। समझ में आ रहा है? इसलिए जो हाईली पेरिशेबल गुड्स होते हैं उन्हें लोकल मार्केट में बेच दो, ऐसे आपको लॉजिक याद रखना है। तो बोलते हैं हाईली पेरिशेबल गुड्स कहां पे बेचेंगे, लोकल मार्केट में बेचेंगे। बोलते हैं बल्कि आर्टिकल्स, तो ऐसी चीजें जो बहुत ज्यादा भारी भरकम होती है उसे बल्कि आर्टिकल बोलते हैं। बोलते हैं भारी भरकम चीजों को दूर जगह तक ट्रांसपोर्ट करने में बहुत कठिनाइयां होती है, इसलिए भारी भरकम चीजें बल्कि आर्टिकल को क्या करना बताइए, लोकल मार्केट में ही बेचना चाहिए। तो बोलते हैं highly perishable and bulky articles, इसको क्या करना चाहिए बताइए, लोकल मार्केट में ही हमें सेल करना चाहिए। इसका रीजन क्या बोलते हैं, बल्कि आर्टिकल का अगर हम ट्रांसपोर्ट करें तो बहुत ज्यादा ये अनइकोनॉमिकल, मतलब क्या बहुत महंगा पड़ सकता है हमें। ठीक है, आगे नेक्स्ट बोलते हैं ऐसा भी हो सकता है जैसे कि बेटा ये देखो, ये क्या है, ये क्या है बताइए, यहां पे ये कटिंग कर रहा है इसका, है ना, ये जो व्यक्ति है ये कटिंग कर रहा है। तो बच्चे मुझे पूछते हैं सर इसके तो बाल ही नहीं है, इस व्यक्ति के तो बाल ही नहीं है, तो कटिंग क्या कर रहा है? बेटा कटिंग हो चुकी है, ये कटिंग होने के बाद का फोटो है, समझ रहे हो बात को? हाँ चलो ध्यान दीजिए। तो मैं ये बोल रहा था आपको कि बहुत बार क्या होता है कि आप जो है कुछ सर्विसेज आपके लोकेलिटी से ही ले सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे हेयर कट कराना हो तो क्या मैं बैंगलोर से मुंबई जाऊंगा क्या हेयर कट कराने? है मैं क्या बैंगलोर से मुंबई जाऊंगा हेयर कट कराने? नहीं, ऐसा थोड़ी होता है। ठीक है, तो बोलते हैं कुछ ऐसी चीजें होती है जिनका क्या हमें लोकली ही वो सर्विसेज को अवेल करना पड़ता है। जैसे कि क्या है हेयर ड्रेसर की सर्विस एंड जो पेरिशेबल गुड्स है जैसे कि milk, egg, highly perishable goods and bulky articles कहां सेल करेंगे, लोकल मार्केट में। नेक्स्ट अगला देखेंगे रीजनल मार्केट। बोलता है बहुत बार कुछ ऐसे मार्केट्स होते हैं जिनका देखो, जिनका क्या बताए, which has a wider area, wider area किसके रिलेशन में, लोकल मार्केट के रिलेशन में इनका थोड़ा वाइडर एरिया होता है। मतलब रीजनल मार्केट के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो सिर्फ एक सिटी, एक लोकेलिटी में नहीं, मल्टीपल सिटीज जो आजू बाजू में सिटीज होती है वहां पे इनके गुड्स बिकते हैं। जैसे कि क्या बताइए फास्ट बोलते हैं, जैसे कि आपका मेखेला चादर, तो मेखेला चादर अगर हमारे क्लास में कोई आसाम से कोई स्टूडेंट है तो बता सकता है कि मेखेला चादर जो है राइट, ये ट्रेडिशनल आसामीज साड़ी है। अब ये जो है आसाम के आसपास भी आपको साड़ी मिल सकती है, मतलब फ्यू एडजेसेंट सिटीज में या कुछ पार्ट्स ऑफ स्टेट में आपको ये मिलेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही जगह पे मिलेगा, ऐसा नहीं है, कुछ एडजेसेंट आजू बाजू के सिटीज में भी अवेलेबल होता है क्या मेखला चादर। वैसे ही बेटा एक चेन है येवले चाय, तो जो लोग पुणे के होंगे, जो लोग नागपुर से बिलोंग करते होंगे, उनको पता होगा येवले चाय जो है ये क्या है, ये भी एक रीजनल मार्केट का एग्जाम्पल है। येवले चाय क्या है, इनकी चाय की चेन है, है ना। चाय की क्या है, चेन है, मतलब क्या, मतलब कि ये बेटा पुणे में, नागपुर में इनके बहुत सारे ऐसे शॉप्स हैं, है ना, बहुत सारे ऐसे टी स्टॉल्स है ये वाले चाय के, तो ये भी रीजनल मार्केट में आ जाता है, है ना। तो regional market covers a wider area such as few adjacent cities और पार्ट्स ऑफ स्टेट्स और क्लस्टर ऑफ स्टेट्स। क्लस्टर मतलब क्या, ग्रुप ऑफ स्टेट्स, ऐसा। तो बोलते हैं the size of the market is generally large, मतलब क्या, लोकल मार्केट से थोड़ा सा लार्ज होता है रीजनल मार्केट। नेक्स्ट फिर बात आती है आपकी, बताइए नेशनल मार्केट। बोलते हैं नेशनल मार्केट मतलब क्या बताइए, बोलते हैं कि जब हमारा when the demand, when the demand for goods and services is limited to the national boundaries of a country, है ना, मतलब कि हमारे इंडिया की बाउंड्री के अंदर ही, हमारे इंडिया के बाउंड्री के अंदर ही जो गुड्स एंड सर्विसेज बिकते हैं, इंडिया के बाहर उतने नहीं बिकते, इसे बोलते हैं कि उन गुड्स एंड उन सर्विसेज का नेशनल मार्केट है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है हिंदी बुक्स, बोलते हैं Hindi books may have a national market in India and outside India one may not have a market for Hindi books. अब देखो ये क्या बता रहे हैं, ये पुराने जमाने की बातें बता रहे हैं। क्या आपको नहीं लगता कि इंडिया के बाहर भी हिंदी लैंग्वेज में बुक्स बिकती होगी? बिल्कुल बिकती होगी। तो वही बोल रहा हूं कि ये जो क्लासिफिकेशन हम अभी पढ़ रहे हैं ये पुराने जमाने का क्लासिफिकेशन है, इसको आज के समय पे आप एग्जैक्टली अप्लाई नहीं कर सकते, ये वाला ज्योग्राफिकल एरिया वाला, समझ में आ रहा है? यस। तो ध्यान देंगे वापस से, when the demand for goods और services limited to the national boundaries of a country, MCQ आता है, क्या बोलेंगे? तो हम बोलेंगे कि हमारा नेशनल मार्केट है। बहुत बार गवर्नमेंट भी ऐसी ट्रेड पॉलिसी बना सकता है which may restrict the trading of a commodity outside the country. मतलब क्या, जैसे कि अभी बीच में, अभी बीच में अनियंस बहुत महंगे हो गए थे, प्याज, अभी नींबू बहुत महंगे हो गए, आपको पता होगा, है ना। तो गवर्नमेंट ऐसा कर सकता है कि एक पॉलिसी बना दिया कि भैया अब इंडिया से प्याज और नींबू एक्सपोर्ट नहीं करना। मतलब अब क्या हो गया, पॉलिसी ही ऐसी बना दी कि इंडिया के बाहर हम बेच ही नहीं पाएंगे, तो प्याज और नींबू का फिर नेशनल मार्केट बन जाएगा अपने आप, क्योंकि गवर्नमेंट ने ऐसी पॉलिसी बना दी कि अब उसको एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। ऐसी एक्चुअल में पॉलिसी नहीं है, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं, है ना, वरना जो तेजस्वी बच्चे हैं वो जाके गूगल पे चेक करेंगे, फिर नीचे कमेंट करेंगे सर ये टाइम पे जो आपने पॉलिसी बोली ऐसे तो है ही नहीं। बेटा एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं, ठीक है सर। आगे नेक्स्ट बात आती है बेटा क्या, इंटरनेशनल मार्केट्स, ठीक है। तो इंटरनेशनल मार्केट्स मतलब क्या, ऐसे गुड्स जो बहुत ही हाई वैल्यू के होते हैं, बहुत महंगे गुड्स होते हैं, एंड स्मॉल बल्क, मतलब कि छोटी क्वांटिटी होती है लेकिन उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, ऐसे गुड्स का इंटरनेशनल मार्केट होता है।
जैसे कि गोल्ड, जैसे कि सिल्वर, इसका इंटरनेशनल मार्केट होता है। तो high value small bulk commodities जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे हम उसे बेच सकते हैं। मतलब इंडिया में, इंडिया का जो गोल्ड है वो यूएसए में भी बेच सकते हैं, है ना, इंडिया का गोल्ड जर्मनी में भी बेच सकते हैं, एटसेट्रा ऐसा। तो high value small bulk commodities का मार्केट कहाँ है? इंटरनेशनल मार्केट में होता है। क्या यहाँ तक बात समझ में आ रही है? तो जितना मैंने बोला है उस पर एमसीक्यू आएगा, ज्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। अगली बात करेंगे बेटा जल्दी से, क्या बताइए, classification of market on the basis of time. इसमें सबसे पहला एमसीक्यू बेटा आपको आता है कि ये कि हम मार्केट्स को टाइम के बेसिस पे क्लासिफाई कर सकते हैं, ऐसा किसने बोला था? तो इसका आंसर होता है बेटा, ये चीज बेटा बोली थी किसने बताइए, ये चीज बोली थी हमारे अल्फ्रेड मार्शल भाई साहब ने। तो ये एमसीक्यू आता है। सबसे पहले होता है बेटा आपका क्या बताइए, सबसे पहले होता है very short period market, then short period, फिर आता है long period, very long period. Very short period market का दूसरा नाम है मार्केट पीरियड, याद रखेंगे ये भी ये आ सकता है। वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट को हम क्या बोलते हैं, इसे मार्केट पीरियड भी बोल सकते हैं। यहाँ पे क्या होता है बेटा, ये एक ऐसा टाइम पीरियड है जहाँ पे हमारा सप्लाई, ये ऐसा मार्केट होता है जहाँ पे हमारा सप्लाई फिक्स्ड होता है, हम सप्लाई को एकदम से इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते। बोलते हैं जनरली पेरिशेबल नेचर के जो गुड्स होते हैं वो वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट में बिक सकते हैं। अब जैसे ही मैंने ये चीज बोली ना, तो कुछ बच्चों के दिमाग में अभी डाउट आएगा, क्या कुछ बच्चों के दिमाग में डाउट आएगा, सर आपने तो अभी बोला कि पेरिशेबल गुड्स तो कहाँ बिकेंगे, लोकल मार्केट में बिकेंगे, है ना। आया ना किसी कुछ लोगों के दिमाग में चीज, क्या कर सकते बेटा, जीवन है, है ना, क्या कर सकते, जीवन है, है ना। तो चलिए इन बच्चों के लिए हम बोलते हैं, एग्जाम्पल ले रहे हैं, जल्दी से सुनेंगे बात ध्यान से, ठीक है। मैं बोल रहा हूं स्वाति, है ना, मैं बोल रहा हूं, यस मैं बोल रहा हूं, प्लीज सुनेंगे ध्यान से। हम्म, रुको मैं इसमें कर देता हूं, ठीक है। तो हम इसके लिए एग्जाम्पल ले रहे हैं, प्लीज ध्यान देंगे जल्दी से। मैं बोल रहा हूं जैसे कि, चलिए हाँ, तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं, यस चलिए आइए जल्दी से देखेंगे। मैं बोल रहा हूं बेटा, जैसे कि मैंने बोला कि यहाँ पे क्लास में जो है स्वाति, और कौन है, साहिल, फिर कौन है, पूरब, पूरब, और कौन है, पूजा, और कौन है? रितेश, ठीक है। तो स्वाति, साहिल, पूरब, पूजा, रितेश। मैंने बोला कि ये सारे लोग, ये सारे बच्चे जो हैं, ये सारे स्टूडेंट सीए स्टूडेंट हैं। तो मैंने अभी इन, इनका क्लासिफिकेशन किया है, classification on the basis of courses enrolled, कि वो कौन से कोर्स की पढ़ाई कर रहे हैं, इस हिसाब से मैं इनका क्लासिफिकेशन कर रहा हूं। अब मैं इनका क्लासिफिकेशन करूंगा बेटा on the basis of gender. अब मैं इनका क्लासिफिकेशन करूंगा on the basis of gender. तो मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा स्वाति और पूजा ये लड़कियां हैं, और मैं बोलूंगा यहां पे कि साहिल, और मैं बोलूंगा यहां पे बेटा कि साहिल, क्या हो रहा है यार ये, हाँ मैं बोलूंगा साहिल, पूरब एंड रितेश, ये कौन है? मैं बोलूंगा ये लड़के हैं, बॉयज हैं। तो आप ऐसा बोलेंगे क्या, अरे सर ऐसा कैसे, ऐसा कैसे, आपने सा, साहिल तो सीए स्टूडेंट है, वो अब लड़का कैसे हो गया? अरे बेटा यहां पे हम जेंडर के हिसाब से क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, यहां पे हम कोर्सेज के हिसाब से क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, तो सेम चीज का मल्टीपल क्लासिफिकेशन हो सकता है। वैसे ही मैंने बोला कि पेरिशेबल गुड्स को अगर एरिया के बेसिस पर क्लासिफाई करें तो पेरिशेबल गुड को कहां बेच सकते हैं? मैंने बोला लोकल गुड्स, लोकल मार्केट। मैंने बोला कि पेरिशेबल गुड्स को अगर मुझे बेचना है टाइम के हिसाब से, मार्केट, मार्केट क्लासिफिकेशन टाइम के हिसाब से, तो फिर कहां बेचूं? तो फिर बोलेंगे लोकल, फिर बोलेंगे वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट। समझा? वापस से मैंने बोला पेरिशेबल गुड्स, मतलब perishable goods geographical, geographical area के हिसाब से कहां पे बेचूं, तो हम बोलेंगे लोकल मार्केट। मैंने बोला पेरिशेबल गुड्स, मैंने बोला पेरिशेबल गुड्स मैं टाइम के हिसाब से कहां बेचूं, तो बोलेंगे वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट। ये लॉजिक समझ में आ रहा है क्या चल रहा है? यस और नो मुझे बताइए फास्ट जल्दी से। हाँ ठीक है, तो ध्यान देंगे तो क्या है वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट, इसे मार्केट पीरियड भी बोलते हैं, प्लीज याद रखेंगे। यहां पे कौन से गुड्स बिकेंगे, यहां पे भी पेरिशेबल गुड्स बिकते हैं, है ना। यहां पे हम सप्लाई को एकदम से कम ज्यादा नहीं कर सकते हैं। तो ये एमसीक्यू आता है, in which type of market the supply is fixed, क्या बोलेंगे? Very short period market. Next आता है शॉर्ट पीरियड मार्केट, जो कि वेरी शॉर्ट से थोड़ा बहुत बड़ा होता है, तो बोलते हैं which is slightly longer than very short period, वो शॉर्ट पीरियड होता है। बोलते हैं यहां पे हम सप्लाई को थोड़ा सा, यहां पे हम सप्लाई को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं by increasing the use of variable input. ओ, हम वेरिएबल इनपुट को बढ़ा के थोड़ा बहुत हमारे आउटपुट को यहां पे बढ़ा सकते हैं। यहां पे हम सप्लाई को बस थोड़ा बहुत ही एडजस्ट कर सकते हैं, मॉडरेटली एडजस्ट। नेक्स्ट आता है बेटा आपका क्या बताइए, लॉन्ग पीरियड मार्केट। बोलते हैं लॉन्ग पीरियड मार्केट में क्या होता है, लॉन्ग रन में सारे फैक्टर वेरिएबल हो जाते हैं, all factors become variable and यहां पे मैं दन दनादन सप्लाई को फुल्ली एडजस्ट कर सकता हूं।
है ना। और जहां पे हमारा लॉन्ग रन का सप्लाई कर्व डिमांड कर्व इंटरसेक्ट करता है वहां हमें मिलता है बेटा लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम प्राइस या नॉर्मल प्राइस। नेक्स्ट आता है बेटा वेरी लॉन्ग पीरियड या सेक्युलर पीरियड। इस पे एमसीक्यू आता है कि वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट का दूसरा नाम क्या है, हम बोलेंगे सेक्युलर पीरियड मार्केट। समझ में आ रहा है? यस। बोलते हैं वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट क्या होता है, जिसका पीरियड बहुत ज्यादा लंबा होता है, मतलब वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट के अंदर बहुत सारे लॉन्ग पीरियड खत्म हो जाते हैं। समझ में आ रहा है? वेरी लॉन्ग पीरियड इतना ज्यादा लॉन्ग पीरियड होता है, उसके अंदर बहुत सारे लॉन्ग पीरियड्स खत्म हो जाते हैं, ऐसा। ठीक है, तो ध्यान देखेंगे तो यहां पे जो है इतना ही एमसीक्यू आता है, इतना ही याद रखेंगे। इसका समरी मैंने यहाँ पे बनाया कि देखो अगर आपको classification of market on the basis of time पे कभी भी एमसीक्यू आता है तो इन चीजों पे ही आ सकता है। याद रखेंगे मैं क्या बोल रहा हूं, प्लीज सुनेंगे बात ध्यान से। मैंने बोला वेरी शॉर्ट पीरियड या मार्केट पीरियड में क्या बोला मैंने, यहां पे सप्लाई हमारा फिक्स्ड होता है, इसको हम इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते। तो जो पेरिशेबल गुड्स होते हैं जैसे कि वेजिटेबल्स वगैरह, ये वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट में ही बिकते हैं। ये समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं? आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे कि देखो चूंकि हमारा, देखो ये मैं बना रहा हूं सप्लाई कर्व, प्लीज ध्यान देंगे, ये मेरा बेटा क्या है, this is my supply curve, okay. बोलता है कि हमारा सप्लाई कर्व तो फिक्स्ड रहेगा क्योंकि वेरी शॉर्ट में वो चेंजेस नहीं होगा, मतलब कि हमारा जो प्राइस चल रहा है अभी मार्केट में, अगर समझो हमारा अभी प्राइस चल रहा है, ये, ये प्राइस हमारा चल रहा है पी थ्री, तो प्राइस में चेंज कैसे आएगा? बोलते हैं कि वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट में सप्लाई को हम चेंज नहीं कर सकते, तो वेरी शॉर्ट पीरियड में प्राइस में चेंज तभी आता है जब डिमांड कर्व बदल जाए। अगर डिमांड कर्व में चेंज आएगा तो ही प्राइस में चेंज आएगा। कहां पे बताइए? हमारे शॉर्ट पीरियड मार्केट में। ये समझ में आ रहा है? क्योंकि सप्लाई फिक्स्ड है, मतलब प्राइस में चेंज कब आ सकता है वेरी शॉर्ट पीरियड में? जब हमारा डिमांड चेंज होता है तब। नेक्स्ट, फिर शॉर्ट पीरियड मार्केट में क्या एमसीक्यू आ सकता है? मैंने बोला कि ये स्लाइटली लॉन्गर होता है वेरी शॉर्ट से, एंड यहाँ पे सप्लाई को मॉडरेटली एडजस्ट कर सकते हैं। लॉन्ग पीरियड में क्या होता है, यहाँ पे सप्लाई को हम फुल्ली एडजस्ट कर सकते हैं। आगे वेरी लॉन्ग पीरियड में क्या एमसीक्यू आता है कि वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट का दूसरा नाम क्या है, इसको बोलते हैं सेक्युलर पीरियड मार्केट। प्लीज याद रखेंगे एमसीक्यू, बस इतना ही इसमें इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट फिर बात आती है classification of market on the basis of nature of transaction. Guys come on, yes, जल्दी से सुनेंगे बात यार ध्यान से। तो यहां पे ध्यान देंगे बेटा, पहला जो है नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन के हिसाब से हम मार्केट को कैसे क्लासिफाई करते हैं, बोलते हैं स्पॉट मार्केट या फॉरवर्ड मार्केट। स्पॉट मार्केट को मैं बोलता हूं कैश मार्केट। स्पॉट मार्केट में क्या होता है, अभी के अभी मैं गुड्स या सर्विस खरीदता हूं, अभी के अभी उसका पेमेंट करता हूं, अभी कभी पेमेंट करूंगा या कुछ समय बात करूंगा। पर मेन चीज क्या होती है स्पॉट या कैश मार्केट में, हमें जो बायर है उसे गुड या सर्विस आज के आज मिल जाता है।
समझा? तो स्पॉट मार्केट में क्या होता है, वेयर, वेयर क्या बताइए, where the goods and services are exchanged today itself for money payable, या तो अभी का भी पैसा दे दो या आपने एक आध महीने, एक दो महीने बाद दिया तो भी चलता, पर गुड या सर्विस आज के आज मिल जाता है मार्क स्पॉट या कैश मार्केट में। फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में बेटा क्या होता है, यहां पे जो है आज आपको गुड्स या सर्विस नहीं मिलता। फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में आज आपको पेमेंट भी नहीं करना है, हाँ आज आपका सिर्फ अग्रीमेंट होता है। तो बोलते हैं in this type of market it involves contracts with promise to pay. हम आज क्या करते हैं, सिर्फ अग्रीमेंट करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं सेलर के साथ या बायर के साथ। हम बोलेंगे कि मैं, मैं बोलूंगा, समझ लीजिए, मैं साहिल को बोलूंगा कि साहिल मैं तुम्हें तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर बेचूंगा पांच सौ रुपए का, समझा? मैं तुम्हें तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर बेचूंगा पांच सौ रुपए का एक शेयर। आज हम बस ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, प्रॉमिस करेंगे एक दूसरे को कि तीन महीने बाद हम आपको जरूर शेयर देंगे और तीन महीने बाद आपको हमको पेमेंट करना पड़ेगा। ये होता है फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में। तो फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में आज आपको कोई गुड या सर्विस नहीं मिलता, आज हम बस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट, फिर इसके बाद बात आती है अगली, अगली बात आती है बेटा on the basis of regulation. बोलते हैं कुछ मार्केट होते हैं जो रेगुलेटेड मार्केट होते हैं, कुछ होते हैं जो अनरेगुलेटेड मार्केट होता है। रेगुलेटेड मार्केट का मतलब क्या होता है, जिनके ट्रांजैक्शंस के ऊपर गवर्नमेंट की निगरानी होती है। तो the market in which the transactions are statutorily regulated, law के हिसाब से उनके ट्रांजैक्शन में निगरानी रहती है, उसे रेगुलेटेड मार्केट बोलते हैं। जैसे कि स्टॉक एक्सचेंजेस, एमसीक्यू आता है कि स्टॉक एक्सचेंज किस प्रकार का मार्केट है, यह रेगुलेटेड मार्केट है। SEBI stock exchange board of India की निगरानी रहती है स्टॉक एक्सचेंज के सारे ट्रांजैक्शंस के ऊपर। नेक्स्ट आता है अनरेगुलेटेड मार्केट, ऐसा मार्केट जो फ्री मार्केट होता है, यहां पे कोई भी ट्रांजैक्शंस पे किसी की निगरानी नहीं होती है। जैसे कि सब्जी मंडी, सब्जी मंडी में पांच किलो टमाटर बेचा एक सब्जी वाले ने, तो उसके क्या ट्रांजैक्शन की नोटिंग होती क्या कहीं पे, उसके ट्रांजैक्शन को निगरानी रखता कि नहीं, वो अनरेगुलेटेड मार्केट है। चिल्टू बात है। नेक्स्ट, हाँ, फिर बात आती है बेटा classification of of market on the basis of volume of business, very very important. बोलते हैं दो टाइप के मार्केट हो सकते हैं, होलसेल या रिटेल मार्केट। होलसेल मार्केट क्या होता है, ऐसा मार्केट जो ट्रेडर्स के बीच में होता है, मतलब कि मैन्युफैक्चरर क्या करेगा, रिटेलर को, मैन्युफैक्चरर रिटेलर को बेचेगा, या तो मैन्युफैक्चरर पहले होलसेलर को बेचेगा, होलसेलर रिटेलर को बेचेगा, मतलब ट्रेडर्स के बीच में होता है ये। तो transactions in wholesale market take place between traders, तो यहाँ पे जनरली होलसेलर रिटेलर को गुड्स बेचता है बल्क क्वांटिटी में, है ना, ऐसे एक दो यूनिट नहीं, बल्क क्वांटिटी, है ना, बड़ी क्वांटिटी में गुड्स एंड सर्विसेज बेची जाती है यहाँ पे, ठीक है। तो the wholesale market is a market where the commodities are bought and sold in bulk और लार्ज क्वांटिटी। ये एमसीक्यू आ सकता है, कौन से मार्केट में बल्क या लार्ज क्वांटिटी में हम गुड्स बेचते हैं? Wholesale market. रिटेल मार्केट क्या होता है? ये होता है बेटा this is the market for ultimate consumers. मतलब इसके लिए बेटा शब्द होता है हमारे पास कि हम जो है रिटेल मार्केट को बोलते हैं B to C, business to customer. यहां पे रिटेलर कस्टमर को गुड्स बेचता है। होलसेल मार्केट को हम बोलते हैं बेटा B to B, business to business. यहां पे एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन दूसरे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को गुड्स एंड सर्विसेज बेचता है। तो बी टू बी क्या है बताइए? Wholesale. And B to C क्या है? Retail market. रिटेल मार्केट में स्मॉल क्वांटिटीज में गुड्स एंड सर्विसेज बिकते हैं, होलसेल मार्केट में बल्क या लार्ज क्वांटिटी में गुड्स एंड सर्विसेज बिकते हैं। नेक्स्ट आती है बेटा बात classification of markets on the basis of competition. बोलते हैं दो टाइप्स होते हैं, perfect competition, imperfect competition. Perfect competition बेटा एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे सेलर के पास कोई भी बार्गेनिंग पावर नहीं होती, तो your sellers have no bargaining power. इसका मतलब क्या है कि परफेक्ट कंपटीशन एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे सेलर्स अगर चाहे भी तो भी वो मार्केट की प्राइस नहीं बदल सकते। मार्केट में जो प्राइस चल रही है उस प्राइस पे ही सेलर्स को अपने प्रोडक्ट को बेचना ही पड़ता है। इसे बोलते हैं बार्गेनिंग पावर नहीं है। तो सेलर्स को जो मार्केट में प्राइस चलती है वो एक्सेप्ट करनी पड़ती है, इसलिए हम परफेक्ट कंपटीशन फर्म्स को बोलते हैं प्राइस टेकर, अंडरटेकर होते हैं ये लोग, है ना। आगे, और ये लोग कौन होते हैं? ये लोग केन होते हैं। इम्परफेक्ट कंपटीशन, ये लोग क्या करते बताइए? चोक स्लैम देते हैं। क्या मोनोपोली, ओलिगोपोली एंड क्या? ओलिगोपोली। वाह जबरदस्त हो गया तो। मोनोपोली, ओलिगोपोली एंड क्या बताइए? एंड मोनोपोलिस्टिक। क्या बताइए? मोनो, मोनोपोलिस्टिक। तो मोनोपोली, ओलिगोपोली एंड मोनोपोलिस्टिक होता है यहाँ पे, राइट। यहाँ पे जो है इम्परफेक्ट कंपटीशन हम कब बोलते हैं? ऐसा मार्केट जहां पे सेलर के पास या तो फुल या तो सम बार्गेनिंग पावर हो, मतलब कि अगर सेलर के पास थोड़ा बहुत भी प्राइस को चेंज करने का पावर है तो हम बोलते हैं कि वो मार्केट इम्परफेक्ट कंपटीशन में आता है। समझ में आ रहा है? आगे यस, फिर क्या है बताइए? यहां पे परफेक्ट कंपटीशन, तो परफेक्ट कंपटीशन यहाँ पे देखेंगे क्या है। परफेक्ट कंपटीशन एक ऐसा मार्केट होता है जहाँ पे where there are many sellers and many buyers selling identical products to many buyers. मतलब क्या, यहाँ पे सब सारे सेलर्स के प्रोडक्ट्स आइडेंटिकल होते हैं, होमोजेनस होते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं। हर एक सेलर सेम तरीके का प्रोडक्ट बेच रहा है, सेम प्राइस पे बेच रहा है, परफेक्ट कंपटीशन। इसके बारे में डिटेल में हम Unit 3 में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट आते हैं बेटा मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मतलब क्या है, यहाँ पे भी मेनी सेलर्स होते हैं, मेनी बायर्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स बेचते हैं सेलर्स। यहाँ पे जो सेलर्स हैं ये डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स बेचते हैं। डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है कि products are similar but not identical. समझ में आ रहा है कि वो, कि वो हमारी दोस्त है लेकिन नहीं है, मतलब क्या, differentiated products are similar but not identical. समझ में आ रहा है? तो डिफरेंशिएटेड इसे बोलते हैं। जैसे कि शैम्पू है ना, सोप बोलते हैं, सारे सोप सारे शैम्पू सेम ही काम करते हैं, लेकिन सब में थोड़ा थोड़ा कुछ डिफरेंस होता है ऐसा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। इसके बाद हाँ फिर आता है बेटा मोनोपोली। मोनोपोली एक ऐसा मार्केट होता है जहाँ पे सिंगल सेलर होता है, एक ही सेलर होता है, है ना, एक ही सेलर होता है, बायर्स बहुत सारे होता है। तो मोनोपोली, मोनो मतलब क्या सिंगल, पोली मतलब क्या सेलर, तो सिंगल सेलर मोनोपोली, खत्म, टाटा बाय बाय। यहाँ पे जो है प्रोडक्ट्स एक्सट्रीमली डिफरेंशिएटेड होते हैं, ये एमसीक्यू आता है और बच्चे ये गड़बड़ करते हैं। अगर आपको सवाल आए कि एक्सट्रीम डिफरेंशिएशन कहाँ पे होता है, क्या बोल रहा हूँ, अगर आपको सवाल आए एक्सट्रीम डिफरेंशिएशन कहाँ पे होता है, क्या बोलोगे, क्या बोलोगे, मोनोपोलिस्टिक नहीं, monopoly. Extreme, extreme product differentiation का मतलब होता है कि हमारे जैसा प्रोडक्ट किसी और का है ही नहीं। समझ रहे बात को? हाँ, एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन मतलब क्या, हमारे जैसा प्रोडक्ट किसी और का है ही नहीं, तभी तो हमारी मोनोपोली होगी। इसलिए बोला है एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। अगर एमसीक्यू आए कि एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन कहाँ पे होता है, तो क्या बोलोगे, एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन मोनोपोली में होता है, याद रखेंगे, राइट। हमारा ऐसा प्रोडक्ट है जिसका कोई सेल, जिसका कोई कंपटीशन ही नहीं है मार्केट में, हमारे प्रोडक्ट के जैसा कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट मार्केट में है ही नहीं, तभी तो हमारी मोनोपोली है। एंड ओलिगोपोली का मतलब क्या होता है, जहाँ पे फ्यू सेलर्स होते हैं, फ्यू सेलर्स होते हैं, जैसे कि आपका टेलीकॉम इंडस्ट्री, यहाँ पे चार ही सेलर है, वोडाफोन आइडिया, वोडाफोन आइडिया एक ही, हाँ वी, वोडाफोन आइडिया एक ही, हाँ Vodafone Idea, Airtel, Jio and BSNL, चार ही सेलर है अभी टेलीकॉम इंडस्ट्री में, चार ही मेजर सेलर है। तो ये ओलिगोपोली इंडस्ट्री जहां पे दो से लेकर दस तक सेलर्स होते हैं generally, two to ten sellers, ऐसा फ्यू सेलर्स। इसलिए नेक्स्ट ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, एक, एकदम ही आपको क्विक इसमें ओवरव्यू दिया है आपको चारों मार्केट्स का, यस ध्यान देंगे। तो बोलते हैं number of sellers perfect competition में बहुत ज्यादा होते हैं, मोनोपोलिस्टिक में भी ज्यादा होते हैं, ओलिगोपोली में फ्यू सेलर्स होते हैं, फ्यू, एंड मोनोपोली में तो एक ही सेलर होता है। नेक्स्ट प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, हमारे और दूसरे सेलर के प्रोडक्ट में कितना डिफरेंस है। परफेक्ट कंपटीशन में हमारे प्रोडक्ट में और दूसरे सेलर के प्रोडक्ट में कोई डिफरेंस होता ही नहीं, दोनों सेम प्रोडक्ट बेचते हैं, इसलिए कुछ भी प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन नहीं है। मोनोपोलिस्टिक में थोड़ा बहुत प्रोडक्ट, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन हो सकता है, मोनोपोलिस्टिक में एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, ये एमसीक्यू आता है। एंड ओलिगोपोली में नन टू सब्सटैंशियल, बहुत बच्चों को ये समझ में नहीं आता। हम आगे पढ़ने वाले बेटा टाइप्स ऑफ ओलिगोपोली। कुछ ऐसी ओलिगोपोली होती है जहां पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन नहीं होता, कुछ ऐसी ओलिगोपोली होती है जहां पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है। मतलब कि ओलिगोपोली में या तो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होगा नहीं, या तो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन काफी ज्यादा हो सकता है, इसलिए लिखा है नन टू सब्सटैंशियल। ये लॉजिक है उस बात का, है ना। चलिए आगे next, price elasticity of demand of the firm. बोलते हैं परफेक्ट कॉम्पिटिशन में इनफाइनाइट होता है, मोनोपोलिस्टिक में लार्ज होती है प्राइस इलास्टिसिटी, क्योंकि देखो हमारे जैसा प्रोडक्ट बाकी लोगों का भी है थोड़ा बहुत, है ना, सब्स्टिट्यूट्स हैं हमारे। कैसे मोनोपोलिस्टिक में हमारे और दूसरों के प्रोडक्ट में थोड़ा सा ही डिफरेंस है, तो अगर हमने हमारा प्राइस बढ़ाया तो हमारा डिमांड ज्यादा कम हो जाता है। लोग बोलते हैं इसका प्रोडक्ट छोड़ो दूसरे का खरीदते हैं, तो इससे थोड़ा सा लार्ज वैल्यू होती है प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की। परफेक्ट कंपटीशन में तो सारे के सारे क्लोज सब्स्टिट्यूट्स हैं, सारे प्रोडक्ट्स एक दूसरे के क्लोज सब्स्टिट्यूट हैं, तो यहाँ पे इनफाइनाइट होते हैं क्या प्राइस इलास्टिसिटी। ओलिगोपोली में स्मॉल वैल्यू होती है, मोनोपोली में भी स्मॉल वैल्यू होती है प्राइस इलास्टिसिटी की। क्यों? क्योंकि मोनोपोली ओलिगोपोली वाले अगर प्राइसेस बढ़ा भी दे तो भी बहुत ज्यादा डिमांड कम नहीं होता, डिमांड कम होगा पर थोड़ा सा ही होगा, बहुत ज्यादा कम नहीं होगा, इसलिए स्मॉल लिखा है। Next, degree of control over price, इसको ही बोलते हैं बेटा बार्गेनिंग पावर होना। परफेक्ट कंपटीशन में बार्गेनिंग पावर होता ही नहीं, क्योंकि हमको मार्केट में जो प्राइस चल रही है उसी एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में थोड़ा बहुत बार्गेनिंग पावर होता है, ओलिगोपोली में भी थोड़ा बहुत होता है, लेकिन मोनोपोली में बहुत ज्यादा बार्गेनिंग पावर होता है। हम अकेले सेलर हैं मार्केट में, हम हमारे हिसाब से प्रोडक्ट की प्राइसिंग सेट करते हैं। Concepts of total revenue, marginal revenue and average revenue आपको पढ़ाए जाते हैं सबसे पहले कि ये सब चीजें क्या होती है ना, total revenue, average revenue, marginal revenue. तो टोटल रेवेन्यू बेटा कैसे आता है? तो बोलते हैं जब हम हमारे क्वांटिटी सोल्ड को मल्टीप्लाई कर देते हैं उसके प्राइस से, तो हमें मिल जाता है टोटल रेवेन्यू। क्या चिल्टू बात है? अगर किसी का चॉकलेट का बिजनेस है, उसने जो है चॉकलेट के बिजनेस में हंड्रेड चॉकलेट्स बेचे और एक चॉकलेट का प्राइस था बेटा बीस रुपए, तो टोटल रेवेन्यू कितना हो जाएगा उसका? दो हजार रुपए का। क्या एकदम ही चिल्टू बात है क्या? कुछ दम नहीं है। तो टोटल रेवेन्यू क्या होता है बताइए? आपका प्राइस इंटू क्वांटिटी। इतना फिलहाल के लिए आप याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट अगली बात देखेंगे बेटा, अगली बात क्या है, नेक्स्ट बात है क्या है, कॉन्सेप्ट्स ऑफ टोटल रेवेन्यू में। अब नेक्स्ट क्या है बताइए, एवरेज रेवेन्यू। बोलते हैं एवरेज रेवेन्यू क्या होता है, है ना, एवरेज रेवेन्यू। तो मैंने बोला देखिए बात समझिए, मैंने बोला सुनिए, सुनो ना प्लीज, सुनो ना मेरी बात है। मैंने बोला देखो हमने जो है एक चॉकलेट थी बेटा बीस रुपए की, क्या हो गया जिसको, हाँ एक चॉकलेट थी बेटा बीस रुपए की और क्वांटिटी जो थी हमने हंड्रेड चॉकलेट्स बेची, तो हमारा टोटल रेवेन्यू कितना आ गया? हमारा टोटल रेवेन्यू आ गया था बेटा दो हजार रुपए का। ये समझ में आ गया, ये बात समझ में आ गई। तो अब मैं बोलूंगा कि ये तो हमारा टोटल रेवेन्यू हो गया, अब हम बोलेंगे एवरेज में हमने कितना कमाया, एवरेज, तो हम बोलेंगे टोटल रेवेन्यू को क्वांटिटी से डिवाइड कर दो। तो अगर मैं टोटल रेवेन्यू को क्वांटिटी से डिवाइड कर दूं बेटा, तो मुझे क्या मिलता है, मुझे मिल जाता है एवरेज रेवेन्यू। अगर टोटल रेवेन्यू को क्वांटिटी से डिवाइड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाता है, एवरेज रेवेन्यू। लेकिन बेटा मुझे एक बात बताइए, टोटल रेवेन्यू क्या होता है? टोटल रेवेन्यू क्या होता है? यह होता है प्राइस इनटू क्वांटिटी। मतलब अगर मैं टोटल रेवेन्यू को डिवाइड कर रहा हूं क्वांटिटी से, मतलब मैं इसको भी डिवाइड कर रहा हूं क्वांटिटी से, तो हमें मिल जाता है कि average revenue is equal to price. तो चाहे कोई भी तरीके का, चाहे कोई भी तरीके का मार्केट हो, हर टाइप के मार्केट में एवरेज रेवेन्यू आपका प्राइस ही कहलाता है। क्या बात समझ में आ रही है, यस और नो? ये याद रखेंगे, चाहे कैसा भी मार्केट हो, एवरेज रेवेन्यू ही आपका प्राइस होता है। नेक्स्ट, इसके बाद अगली बात देखेंगे, नेक्स्ट आता है बेटा मार्जिनल रेवेन्यू। नेक्स्ट क्या आता है, मार्जिनल रेवेन्यू। इसके लिए हम क्या पढ़ते हैं, बोलते हैं देखो, the change in total revenue resulting from the sale of an additional unit of the commodity. तो एक एडिशनल यूनिट बेचने से हमारा रेवेन्यू कितना बढ़ता है, वो होता है दोस्तों मार्जिनल, मार्जिनल रेवेन्यू। तो चलिए इसके बारे में कुछ मैं आपको बताता हूं। आइए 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 आइए, इसके बारे में हम आपको कुछ बताते हैं, ठीक है। चलो तो मैं बोल रहा हूं जल्दी से देखेंगे, एकदम एकदम क्विकली देखेंगे बेटा इस चीज को। चलिए तो मैं बोल रहा हूं यहां पे कि जैसे हमने बोला प्राइस देन मैंने यहाँ पे लिखा है बेटा क्वांटिटी डिमांडेड क्वांटिटी सोल्ड। समझो मैंने यहाँ पे लिखा है कि आ, जब हमारी प्राइस दस रुपए होती है तो हमारी क्या बताइए फिफ्टी यूनिट्स हमारे बिकते हैं। जब मैं और एक यूनिट बेचना चाहता हूं, जब मैं और एक यूनिट बेचना चाहता हूं तो क्या जनरली ऐसा होता है कि हमें प्राइस कम करना पड़ता है? यस, तो प्राइस समझ लीजिए हमारी हो जाती है नाइन पॉइंट फाइव जीरो या नाइन कर देते हैं सिंप्लिसिटी के लिए, नाइन कर देते हैं, ठीक है। तो पचास यूनिट बेचने हैं तो दस रुपए, फिफ्टी वन यूनिट्स बेचने हैं तो नौ रुपए। तो मेरा मार्जिनल रेवेन्यू कैसा आएगा? मार्जिनल रेवेन्यू कैसा आएगा? तो पहले दोनों लेवल का आप टोटल रेवेन्यू निकालिए। पहले फिफ्टी यूनिट्स का टोटल रेवेन्यू कितना है? फाइव हंड्रेड। देन फिफ्टी वन यूनिट्स का निकालिए, फिफ्टी वन यूनिट्स का बताइए टोटल रेवेन्यू क्या है? फिफ्टी वन इंटू नाइन, फास्ट मुझे बताएंगे थोड़ा सा, फिफ्टी वन इंटू नाइन बताएंगे मुझे कितना होता है। यस, फिफ्टी वन इंटू नाइन कितना होता है गाइस? फास्ट बोलो यार, फोर फिफ्टी नाइन है ना। तो देखिए क्या जबरदस्त एग्जांपल हमने लिया है। यहां पे आपका मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव आ रहा है, एक एडिशनल यूनिट बेचने की वजह से टोटल रेवेन्यू गिर रहा है। यहाँ पे तो कितने से गिर रहा है? ये गिर रहा है बेटा फोर्टी वन रुपीज से, तो ये माइनस फोर्टी वन आपका मार्जिनल रेवेन्यू हो जाएगा। और एक एग्जांपल लेते हैं, चलिए और एक एग्जांपल लेके देखते हैं। मैं बोल रहा हूं अभी ध्यान दीजिए, मैंने बोला क्वांटिटी एक यूनिट दो यूनिट, ठीक है। तो एक यूनिट यूनिट बेचना है तो बीस रुपए की प्राइस है, दो यूनिट बेचना है तो प्राइस को कम करना पड़ेगा, उन्नीस रुपए करना पड़ेगा। तो मेरा जो है टोटल रेवेन्यू क्या आएगा? तो टोटल रेवेन्यू यहाँ पे आएगा बीस, यहाँ पे आएगा थर्टी एट, तो मार्जिन रेवेन्यू कितना आएगा बताइए? तो हमारे एक एडिशनल यूनिट के वजह से टोटल रेवेन्यू कितने से बढ़ा? टोटल रेवेन्यू अठारह से बढ़ा, तो मार्जिनल रेवेन्यू हो जाएगा अठारह। ये बात समझ में आई? तो हम क्या कर सकते हैं इसको, इसके लिए फॉर्मूला होता है कि marginal revenue at two units is total revenue at two units minus total revenue at one units, है ना। तो इसको लिखते हैं हम कि थर्टी एट माइनस ट्वेंटी आंसर आता है एटीन। इसी चीज को बेटा अगर हम फॉर्मूला रूप में लिखें, जनरल फॉर्मूला रूप में लिखे तो लिखते हैं कि M R at N is equal to total revenue at N minus total revenue at N minus one, ठीक है। ये इसका जनरल फॉर्मूला होता है, लेकिन ये फॉर्मूला ना बेटा हर जगह पे आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इस फॉर्मूला को आप हर जगह पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सर मतलब क्या? मतलब कि बेटा अगर इसी एग्जाम्पल में ऐसा होता तो अगर आपको दिया रहता कि ये टेन यूनिट्स हैं, ये ट्वेंटी यूनिट्स हैं, आपका प्राइस है ट्वेंटी, यहां पे प्राइस है नाइनटीन, टोटल रेवेन्यू आ रहा है यहां पे टू हंड्रेड, और यहाँ पे टोटल रेवेन्यू आ रहा है बेटा 380, तो मुझे marginal revenue at marginal revenue at 20 units निकालना है। कैसे निकालूँगा? Marginal unit revenue at 20 units निकालना है, तो कैसे निकालूँगा बताइए फास्ट, कैसे निकालूँगा? तो हम बोलेंगे सर देखो रेवेन्यू कितने से बढ़ा, 180, तो इसको 180 लिख देंगे, है ना। रेवेन्यू 180 से बढ़ा सर, यहाँ पे, यहाँ पे वन रेवेन्यू जो है 180 से बढ़ा, तो इसको 180 लिख दो। ऐसा चलता क्या बताइए? ऐसा नहीं होता। यहाँ पे अगर आप ये वाला फॉर्मूला लगाएँगे बेटा तो क्या होगा, हम बोलेंगे एम आर, अगर हम यहाँ पे ये ऊपर वाला फॉर्मूला लगाएँगे तो क्या हो जाएगा, हम बोलेंगे M R at 20 units is total revenue at 20 minus total revenue at 19 units, N minus one. अरे टोटल रेवेन्यू एट 19 है ही नहीं हमारे क्वेश्चन में, तो ये फॉर्मूला हम यहाँ पे लगा ही नहीं सकते। इसलिए मैं बोलता हूँ कि इस फॉर्मूला को यूज ही मत करो कहीं पे भी, इस फॉर्मूला को बेटा कहीं पे भी यूज ही मत किया करो आप, समझ में आ रहा है सर? तो फिर क्या करेंगे, एक ऐसा फॉर्मूला यूज करेंगे जो हर जगह वर्क करता है, और वो है राजा, और वो है ये वाला कि marginal revenue is equal to change in total revenue upon change in quantity. ये जो फॉर्मूला होता है ना बेटा, ये हर जगह पे हम अप्लाई कर सकते हैं, इस फॉर्मूला को हम हर जगह पे अप्लाई कर सकते हैं, इसलिए यही वाला फॉर्मूला यूज करना। कैसे सर? देखो हम यहाँ पे बोलेंगे कि 10 यूनिट बढ़ने के वजह से हमारा रेवेन्यू जो है दो सौ अस्सी, एक सौ अस्सी से बढ़ा, तो हमारा हो जाएगा फॉर्मूला 180 डिवाइडेड बाय 10, तो मेरा मार्जिनल रेवेन्यू 18 आएगा। तो यहाँ पे marginal revenue at 20 units is 18, समझा? और ये फॉर्मूला मैं इधर भी लगा सकता हूँ, यहाँ भी लगा सकता हूँ। चेंज इन क्वांटिटी है 1 और चेंज इन टोटल रेवेन्यू है 18, तो 18 अपॉन 1 तो भी मार्जिनल रेवेन्यू आ जाएगा 18, समझा? तो क्या होता है, ये जो बेटा फॉर्मूला होता है ना, ये कब लगता है, जब यहाँ पे क्वांटिटी में एक एक का चेंज आता है ना, जैसे 1 2 3 4 5, जब एक एक से क्वांटिटी बढ़ती है तो ही ये वाला फॉर्मूला लगता है। ये समझ में आ रहा है? ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे नहीं लगा सकते। जैसे यहाँ पे 10 10 से क्वांटिटी बढ़ रही है, समझो इसके बाद क्वांटिटी बेटा आ रही है 30, फिर आ रही है 40, यहाँ पे क्वांटिटी 10 10 से बढ़ रही है, एक एक से नहीं बढ़ रही, तो यहाँ पे हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई, यहाँ पे हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते, है ना। तो ये फॉर्मूला लगाओ ही मत ना, ये जो फॉर्मूला है ये यूनिवर्सल फॉर्मूला है, ये हर टाइप के डेटा को लगता है, तो इसी फॉर्मूला को हम अप्लाई करेंगे। समझ में आ गया? चलिए तो बात करेंगे हम, कहाँ गए रे, हाँ इधर।
तो यहाँ पे क्या बोलेंगे हम, हम हमेशा इसी फॉर्मूला को यूज करेंगे क्योंकि ये जो फॉर्मूला है ये यूनिवर्सल है और हर जगह पे हम इसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इस फॉर्मूला को ही यूज करेंगे आप। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है सर, नेक्स्ट बात देखेंगे इसके बाद। हाँ, इसके बेटा इस लाइन पे भी एमसीक्यू आ सकता है, इस लाइन पे भी एमसीक्यू आ सकता है, तो वो आप देख लेंगे बाद में, ठीक है। मतलब यही कि dash is the change in total revenue from an sale of additional unit, क्या मार्जिनल रेवेन्यू। ठीक है सर, आगे नेक्स्ट बात आती है बेटा, ये याद रखेंगे, ये जो हमने ये जो चार्ट बना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखो बेटा हमारे जो है average revenue equal to price, average revenue equal to price, ये जो है ना ये हर टाइप के मार्केट में होता है। So this happens in all forms of market, चाहे परफेक्ट कंपटीशन हो, मोनोपोली हो, मोनोपोलिस्टिक हो, ओलिगोपोली हो, हर मार्केट में average revenue equal to price होता है। लेकिन, लेकिन average revenue equal to price equal to marginal revenue ये कहां होता है? ये चीज सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन में होती है। समझा वापस से, average revenue equal to price ये हर जगह होता है, हर फॉर्म ऑफ मार्केट में होता है, लेकिन average revenue equal to price is equal to marginal revenue ये सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन में होता है, ये याद रखेंगे, ठीक है। आगे इसका भी लॉजिक आपको बताऊंगा, टेंशन मत लो। अब देखो जैसे हमने यहाँ पे एक टेबल आपको दिया है, ये जो टेबल है ना बेटा ये इम्परफेक्ट कंपटीशन का टेबल है। किसका टेबल है ये? ये इम्परफेक्ट कंपटीशन का टेबल है। अब बच्चे बोलेंगे सर इम्परफेक्ट कंपटीशन मतलब क्या? तो मैंने आपको ये चीज समझाई थी कि हम जो है मार्केट्स को क्लासिफाई कर सकते हैं, हम जो है बेटा मार्केट्स को क्लासिफाई कर सकते हैं on the basis of competition. याद करो मैंने आपको समझाया था सर, क्या समझाया था? देखो हमने बोला था परफेक्ट कंपटीशन क्या होता है। परफेक्ट कंपटीशन का बेटा मतलब होता है जहां पे सेलर्स के पास कोई भी बार्गेनिंग पावर नहीं होता, मतलब सेलर्स जो है प्राइस को अफेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन इम्परफेक्ट कंपटीशन क्या होता है, जहां पे सेलर्स या तो प्राइस को पूरी ही तरह से चेंज कर सकते हैं या थोड़ा बहुत पावर होता है उनके पास प्राइस को बदलने का। समझ में आ रही बात है? हाँ, तो मैं बोल रहा हूं कि वो जो टेबल अभी हम पढ़ने वाले हैं वो मोनोपोलिस्ट, अ, इम्परफेक्ट कंपटीशन का है, मतलब क्या, वो इन तीनों में से एक का है। समझ में आ रहा है? मतलब कि ये इन तीनों को सिग्निफाई कर रहा है वो। यहाँ पे ये मोनोपोलिस्टिक है, ठीक है, गलती से आ गया है, ये है मोनोपोलिस्टिक, है ना, मोनोपोलिस्टिक। ठीक है सर, आगे तो यहाँ पे ध्यान देंगे तो ये जो हम टेबल अभी देखेंगे ये किस चीज का टेबल है? ये टेबल है बेटा, ये टेबल है किसका, बोलो ना जल्दी से, इम्परफेक्ट कंपटीशन का, है ना। चूंकि, क्योंकि बेटा अगर ये परफेक्ट कंपटीशन होता, समझो अगर ये टेबल परफेक्ट कंपटीशन होता तो क्या होता, समझिए। यहां पे क्या हो रहा है कि अगर मुझे एडिशनल यूनिट बेचने हैं ना, एडिशनल यूनिट बेचने हैं तो मुझे प्राइस जो कि एवरेज रेवेन्यू होता है उसे कम करना पड़ रहा है, समझा? मुझे यहाँ पे प्राइस जो कि एवरेज रेवेन्यू होता है उसे कम करना पड़ता है, तभी ज्यादा यूनिट बिकते हैं। लेकिन बेटा अगर ये परफेक्ट कंपटीशन होता तो क्या होता, देखिए अगर ये परफेक्ट कंपटीशन होता राजा तो क्या होता, देखिए ध्यान दीजिए, यस गाइस कम ऑन, तो सुनिए बात ध्यान से। अगर बेटा ये परफेक्ट कंपटीशन होता तो क्या होता, मैंने आपको समझाया है कि परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, यहाँ पे एक ही प्राइस चलती है मार्केट में, हमारे फर्म्स के पास कोई पावर नहीं होता प्राइस को बदलने का, ठीक है। सो यहाँ पे जो है अगर मुझे समझ लो क्वांटिटी बेचनी है एक दो तीन चार पांच छह, कितनी भी क्वांटिटी बेचनी है, अगर मेरा प्राइस जिसे हम एवरेज रेवेन्यू भी बोल सकते हैं, अगर इस प्राइस है दस रुपए, अगर एक यूनिट को दस रुपए में बेचना है तो सारे जगह पे मतलब दो यूनिट भी दस रुपए में ही बिकेंगे, तीन यूनिट भी दस में ही बिकेंगे, चार भी दस में ही बिकेंगे, मतलब प्राइस कांस्टेंट होता है परफेक्ट कंपटीशन में, ये आपको याद रखना है, मैंने आपको बताया था रेगुलर क्लास में, अभी रिवाइज, रिवीजन करवा रहा हूँ, इससे जल्दी करवा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे प्राइस आपका कांस्टेंट रहता है, चाहे कितना भी आपको करना हो, राइट, कितना भी बेचना हो। अब बेटा यहाँ पे क्या होता है, प्लीज सुनेंगे आगे नेक्स्ट। तो यहाँ पे अगर मैं टोटल रेवेन्यू निकालूं तो क्या आता है, टोटल रेवेन्यू क्या होगा, quantity into price, one into ten twenty, two into ten ये twenty, one into ten twenty होता है क्या, वन इंटू टेन टेन होता है, अरे क्या सर कैसा होगा, हाँ one into ten ten, two into ten twenty, three into ten thirty, और फोर इंटू टेन क्या होता है फोर्टी, करेक्ट, यस सर। अब अगर बेटा मैं यहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू निकालूं, क्या होता है मार्जिनल रेवेन्यू, कि एक एडिशनल यूनिट के वजह से, एक एडिशनल यूनिट के वजह से मेरा टोटल रेवेन्यू कितने से बढ़ा, दस से बढ़ा। एक एडिशनल यूनिट के वजह से मेरा टोटल रेवेन्यू कितने से बढ़ा, दस रुपए से बढ़ा, तो दस। एक एडिशनल यूनिट के वजह से मेरा टोटल रेवेन्यू कितने से बढ़ा, दस से बढ़ा। क्या आपको दिख रहा है क्या यहाँ पे कि सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है बेटा, आपका जो एवरेज रेवेन्यू होता है it is same as marginal revenue, दोनों की वैल्यू सेम आती है, दोनों की वैल्यू सेम आती है, बस ये याद रखना है। अब इसमें एक सवाल आता है बेटा आपको, इसमें एक सवाल आता है, अगर मैंने क्वांटिटी को डबल किया परफेक्ट कंपटीशन में तो टोटल रेवेन्यू के साथ क्या होगा, वो भी डबल होगा। कैसे, देखिए पर, हमारे परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, हमारा प्राइस तो कांस्टेंट रहेगा, राइट। तो अगर मेरा क्वांटिटी है बेटा फाइव यूनिट्स एंड मेरी प्राइस है समझ लीजिए टेन रुपीज, और मेरी प्राइस है बेटा समझ लीजिए आप टेन रुपीज, तो मेरा टोटल रेवेन्यू कितना आएगा बताइए, फिफ्टी। अगर मैं इसको डबल कर दूं, पांच का डबल क्या होता है दस, तो प्राइस डबल होती क्या, नहीं, प्राइस सेम ही रहेगी, तो प्राइस दस की दस ही रहेगी। तो मेरा टोटल रेवेन्यू क्या आएगा, टेन इंटू टेन हंड्रेड। तो अगर मैं क्वांटिटी को डबल करता हूं तो मेरा रेवेन्यू भी डबल होता है। ये एमसीक्यू आता है, इसे याद रखेंगे, ये एमसीक्यू आता है बेटा, इसको याद रखेंगे, ठीक है। हाँ, ये डबल वाला एमसीक्यू आता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे, तो ये बात आपको समझ में आ गई। पहले बताइए कि परफेक्ट कंपटीशन में ही सिर्फ होता है कि average revenue equal to marginal revenue, ठीक है सर। आगे नेक्स्ट, तो अब हम बेटा बात करेंगे, आइए अब हम बात करें क्या इम्परफेक्ट कंपटीशन की। अब बेटा इम्परफेक्ट कंपटीशन में ना यहां पे ऐसा नहीं होता, यहां पे प्राइस कांस्टेंट नहीं होता है, तो इसलिए हम बोलते हैं कि परफेक्ट कंपटीशन ना थोड़ा सा मिथ होता है, मतलब रियल लाइफ में परफेक्ट कंपटीशन मार्केट एग्जैक्टली मिलना बहुत डिफिकल्ट है ऐसा। तो परफेक्ट कंपटीशन से मिथ, क्योंकि ऐसी चाहे जितनी क्वांटिटी बेचनी हो सेम प्राइस पे बिकेंगी, ऐसा बहुत कम जगह पे देखने को मिलता है, रादर मिलता ही नहीं रियल लाइफ में, राइट। तो परफेक्ट कंपटीशन हमारा मिथ होता है, है ना। तो इम्परफेक्ट कंपटीशन में बेटा क्या होता है, यहां पे जो है, यहां पे क्या होता है कि अगर मुझे ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो प्राइस को यहां पे कम करना ही पड़ता है। मतलब कि इम्परफेक्ट कंपटीशन में जो डिमांड कर्व होता है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, है ना सर। मतलब क्या, मतलब कि राजा अगर मैं यहां पे परफेक्ट कंपटीशन में अगर बनाता क्या डिमांड कर्व, तो कैसे बनता डिमांड कर्व मेरा, इसका डिमांड कर्व बनता है horizontal parallel to the X axis. मतलब क्या, चाहे मैं कितना भी, चाहे कितना भी क्वांटिटी बेचूं, मेरा प्राइस जो है वो कांस्टेंट ही रहता है। तो परफेक्ट कंपटीशन में डिमांड कर्व बेटा ऐसा होता है, horizontal parallel to the X axis. यहां पे इलास्टिसिटी आपकी इनफाइनाइट होती है, परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कर्व होता है। लेकिन बेटा इम्परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, यहां पे जो है आपका डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व बनता है, ठीक है। तो यहां पे क्या होता है, अगर आपको ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है, है ना, पहले समझ लीजिए आप यहां पे सिर्फ इतनी क्वांटिटी बेचते थे, है ना, तो अगर आपको, हाँ पहले आप क्या कर रहे थे बताइए, पहले आप सिर्फ इतनी क्वांटिटी बेच रहे थे, अगर आपको ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो आपको प्राइस कम करना ही पड़ता है, तभी ज्यादा क्वांटिटी बिकती है, राइट। तो ये परफेक्ट कंपटीशन में डाउनवर्ड स्लोपिंग, इम्परफेक्ट कंपटीशन में डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व होता है। हम इंडिविजुअली बाद में देखेंगे, तो अभी जितना यहाँ पे पहले ये देखिए, ठीक है, हम इंडिविजुअली देखेंगे कि मोनोपोलिस्टिक में एग्जैक्टली कैसा है, मोनोपोली में एग्जैक्टली कैसा है, वो हम आगे के यूनिट्स में देखेंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ते हैं अभी, नेक्स्ट। हाँ तो अब यहाँ पे ध्यान देंगे बेटा, चलिए प्लीज ध्यान दीजिए।
तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जैसे मुझे ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है वैसे मुझे यहाँ पे प्राइस को कम करना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पे डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व होता है, तो ज्यादा क्वांटिटी के लिए कम प्राइस रखनी पड़ेगी, राइट। एंड यहाँ पे आपने हमने मार्जिनल रेवेन्यू निकाला हुआ है। कैसा आ रहा है मार्जिनल रेवेन्यू, देखो देखो प्लीज बात को समझिए, ठीक है, बात को समझेंगे क्या हो रहा है। अगर मैं क्वांटिटी को मल्टीप्लाई कर दूं प्राइस से तो टोटल रेवेन्यू आ जाएगा 10, देन 2 इंटू 9 आ जाता है 18, 3 इंटू 8 आ जाता है 24, 4 इंटू 7 आ जाता है 28, करेक्ट। फिर मैं बोलूंगा कि एक एडिशनल यूनिट बेचने के वजह से मेरा टोटल रेवेन्यू कितने से बढ़ा, 8 से बढ़ा, तो इसलिए मार्जिनल रेवेन्यू 8 है। एक एडिशनल यूनिट बेचने के वजह से मेरा टोटल रेवेन्यू कितने से बढ़ा, 6 से बढ़ा, इसलिए मार्जिनल रेवेन्यू 6 है। ये समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोल रहा हूं? तो हमारा ये कैसे आया ये समझा आपको, टेबल कैसे बना है। अब इस टेबल में हमें क्या देखने को मिलता है, इस टेबल में हमें देखने को मिलता है कि जो मार्जिनल रेवेन्यू होता है ना बेटा, वो ज्यादा तेजी से गिरता है एवरेज रेवेन्यू के कंपैरिजन में। सर ये आपने क्या कहा है अभी प्लीज बताइए। मैंने बोला कि हमारा जो बेटा, मैंने बोला बेटा आपको कि हमारा जो, एक मिनट, हाँ, तो मैंने बोला हमारा जो बेटा मार्जिनल रेवेन्यू होता है ना, ये ज्यादा तेजी से गिरता है as compare to average revenue. Check करो, एवरेज रेवेन्यू जो है 10 के बाद 9 हुआ, फिर 8 हुआ, फिर 7 6 5, पर ये देखो ये ज्यादा तेजी से गिरते जा रहा है। 10 के बाद डायरेक्टली 8 हो गया, फिर 6, फिर 4, 2, 0, तो ये धीरे धीरे गिर रहा है, ये ज्यादा तेजी से गिर रहा है। इसका ये भी मतलब होता है बेटा कि जब हम इसका कर्व बनाएंगे एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल रेवेन्यू का, तो जहां पे एवरेज रेवेन्यू कर्व होगा ना, उसके नीचे से जाता है मार्जिनल रेवेन्यू, क्योंकि मार्जिनल रेवेन्यू जो है ज्यादा तेजी से गिर रहा है ना, तो ज्यादा जल्दी नीचे जाता है marginal revenue as compare to average revenue. अब इसका रीजन क्या है ये समझिए। अब इसका रीजन क्या है बेटा ये आपको समझाता हूं, ठीक है। चलिए आइए, इसका रीजन क्या है मैं आपको समझाता हूं, ओके। चलिए सो देखेंगे एक बार क्विकली, इस चीज को भी देखेंगे एक बार। देखो मैं बोल रहा हूं क्वांटिटी 1 2 3 4, ठीक है, क्वांटिटी लिखी 1 2 3 4, ठीक है। देन मैंने लिखा यहां पे मैंने लिखा बेटा यहाँ पे एवरेज रेवेन्यू, मैंने लिखा टेन नाइन एट सेवन। क्यों कम कर रहा हूं एवरेज रेवेन्यू? क्योंकि अभी हम इम्परफेक्ट कंपटीशन की बात कर रहे हैं, ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो प्राइस को कम करना पड़ेगा। अच्छा, टोटल रेवेन्यू कैसा आएगा? तो एवरेज रेवेन्यू ही बेटा मेरा प्राइस होता है, है ना। तो इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दो, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो टोटल रेवेन्यू आ जाएगा। तो one into ten ten, two into nine eighteen, three into eight twenty four, four into seven twenty eight. And marginal revenue कैसा आएगा? अभी जैसे मैंने आपको बताया, एक एडिशनल यूनिट बनाने की वजह से, पहला यूनिट बेचने की वजह से कितना रेवेन्यू आया? दस रुपए का। देन एक एडिशनल यूनिट बेचने की वजह से कितने से बड़ा रेवेन्यू मेरा यहाँ पे? आठ रुपए से। एक और एडिशनल यूनिट बेचने की वजह से मेरा रेवेन्यू कितने से बढ़ा? छह रुपए से बढ़ा। एक और एडिशनल यूनिट बेचने की वजह से मेरा रेवेन्यू कितने से बढ़ा? चार रुपए से बढ़ा। बेटा मैं जो चीज बार बार बोल रहा हूं ना, इंपॉर्टेंट है, तब जाके ही ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। अब हम बोल रहे हैं, सवाल यह है कि भैया हमारा जो ये एवरेज रेवेन्यू है ना, इसके कंपैरिजन में मार्जिनल रेवेन्यू ज्यादा तेजी से गिर रहा है। इसका रीजन देखो अब क्या है, सुनिए बात ध्यान से। देखो बेटा अब सुनना बात ध्यान से, ठीक है। सुनिए क्या हो रहा है यहां पे, देखो क्या हो रहा है, ठीक है। देखो जब मैं, देखो मैं कुछ ड्रॉ करके आपको बता रहा हूं, ठीक है। हाँ तो बेटा जब मैं सिर्फ एक क्वांटिटी बेच रहा था ना, जब मैं एक प्रोडक्ट बेच रहा था तो ये एक प्रोडक्ट मेरा दस रुपए का बिक रहा था, मेरा ये एक प्रोडक्ट दस रुपए का बिक रहा था, इसलिए मेरा टोटल रेवेन्यू पहले दस रुपए आ रहा था। पर जब मैं दो यूनिट बेचता हूं तो मुझे प्राइस को कम करना पड़ता है। जब मैं दो यूनिट बेचता हूं तो प्राइस को कम करना पड़ेगा। तो मुझे बताइए, ये जो मैं प्राइस कम किया, ये सिर्फ दूसरे यूनिट पे कम करूंगा या दोनों यूनिट पे कम हो जाएंगी? वापस से पहले बेटा मैं क्या कर रहा था, पहले ना मैं क्वांटिटी कितनी बेच रहा था राजा, सिर्फ एक यूनिट ही बेच रहा था। समझा क्या इतना? मैं पहले सिर्फ एक यूनिट ही बेच रहा था, ठीक है। तो जब एक यूनिट बेच रहा था तो क्या हुआ बताइए, दस रुपए में बिका, टोटल रेवेन्यू दस रुपए। अब जब दो यूनिट बेचने हैं तो क्या ये दो यूनिट में जो हमारी प्राइस नौ रुपए हो जाएगी, क्या ये नौ रुपए सिर्फ दूसरे यूनिट पे होगी कि दोनों पे होगी? दोनों पे होगी।
तो क्या होता है बेटा कि जब प्राइस गिरता है ना, जब प्राइस गिरता है तो सारे यूनिट्स के लिए गिरता है। तो टोटल रेवेन्यू आपको यहाँ पे क्या दिखेगा? 18। एवरेज रेवेन्यू क्या दिखेगा आपको यहाँ पे? 9, क्योंकि एक यूनिट तो 9 पे बिका एवरेज में। लेकिन मार्जिनल रेवेन्यू क्या आएगा बेटा बताइए कि हमारा जो ये यूनिट था ये भी एक रुपए कम से बिका और एक और एडिशनल यूनिट भी एक रुपए कम से बिका। अगर प्राइस दस रुपए ही होता, अगर प्राइस दस रुपए ही होता तो क्या होता? तो दस और दस बीस रुपए मिलने चाहिए थे यहाँ पे। पर क्या हुआ, जब एडिशनल यूनिट बेचना था तो पीछे के भी सारे यूनिट की प्राइस कम होती है, जिसके वजह से क्या होता है बेटा बताइए, यहाँ पे इसमें भी एक रुपया कम, इसमें भी एक रुपया कम, तो अट्ठारह रुपए ही मेरा टोटल, आ, रेवेन्यू आया। एंड कितने से रेवेन्यू बढ़ा? आठ रुपए से ही बढ़ा। इसी प्रकार से जब मैं बेटा और एक यूनिट समझो मुझे बेचना है, समझिए ठीक है, मुझे और एक यूनिट बेचना, तो एक दो और तीन, अब मैं तीन यूनिट बेच रहा हूं। अब जब तीन यूनिट बेचूँगा तो आठ रुपए ही मेरी प्राइस है। अब ये आठ रुपए सिर्फ तीसरे यूनिट पे होगा कि पीछे के भी यूनिट पे होगी प्राइस कम? हाँ, सारे यूनिट्स आठ रुपए पे बिकेंगे, तो पीछे के भी जो यूनिट्स है ना भैया उसका भी प्राइस आठ रुपए आठ रुपए हो जाएगा। वैसे तो क्या होना चाहिए था, अगर तीनों यूनिट दस दस रुपए के बिकते तो तीस रुपए हमें टोटल में मिल सकते थे। लेकिन क्या हुआ, हाँ लेकिन क्या हुआ बेटा कि इसमें भी दो रुपए का नुकसान, इसमें भी दो का, इसमें भी दो का नुकसान, टोटल छह रुपए का नुकसान हुआ और टोटल रेवेन्यू चौबीस ही आया। तो एवरेज में तो हर यूनिट आठ रुपए में बिका है, लेकिन मेरा रेवेन्यू कितने से बढ़ा? छह रुपए से ही बढ़ा है। तो मार्जिनल रेवेन्यू जो है ज्यादा तेजी से गिरता है as compare to average revenue. क्यों? क्योंकि बेटा जब हमारी प्राइस गिरती है ना तो पीछे के भी सारे यूनिट्स में गिरती है। ये लॉजिक समझ पा रहा है? हाँ, तो इसको पढ़ते कैसे है सर, इसको पढ़ते कैसे सर हम, आइए इसको पढ़ते कैसे हम, अब समझिए ये टेबल को हम पढ़ते कैसे हैं, ये सुनना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीज आपको समझ गई तो हम आगे बढ़ सकते हैं फिर, है ना। इस टेबल को हम पढ़ते कैसे हैं, तो देखो बेटा इस टेबल को पढ़ना पड़ता है ऐसे कि अगर मुझे एक यूनिट बेचना है तो दस रुपए में बेचना पड़ेगा, टोटल रेवेन्यू दस रुपए।
अगर मुझे दो यूनिट टोटल में बेचने हैं तो एवरेज में नौ रुपए का बेचना पड़ेगा, टोटल रेवेन्यू अठारह यूनिट। हम ऐसा नहीं बोलेंगे कि यहाँ पे तीसरा यूनिट आठ रुपए में बिक रहा है। अह, अगर टोटल में तीन यूनिट बेचने हैं तो आठ रुपए एवरेज प्राइस और टोटल रेवेन्यू ट्वेंटी फोर। यहाँ पे सिर्फ चौथा यूनिट ही, सिर्फ चौथा यूनिट ही सात रुपए में बिक रहा है क्या? नहीं, अगर चार यूनिट एक साथ बेचने हैं तो हर एक यूनिट सात रुपए का बेचना पड़ेगा और टोटल रेवेन्यू ट्वेंटी एट आएगा। तो क्या होता है बेटा, देखिए, देखिए यहाँ पे तो क्या लिखा है कि why the MR, why the marginal revenue due to third unit is not equal to the price of eight. बोलते हैं थर्ड यूनिट में जो एमआर है सिक्स, जो एमआर है यहाँ पे आपका सिक्स, ये इससे इक्वल क्यों नहीं है? तो बोलता है ऑब्वियस सी बात है, क्या होता है, क्या होता है, बोलते हैं देखो क्या होता है। The answer is that when the price is reduced for selling an additional unit, the two units which could be sold for rupees nine before will now have to be sold at the reduced price of eight. बोलते हैं जब हम तीसरा यूनिट बेच, बेचना चाहते हैं तो पिछले दोनों यूनिट्स की भी प्राइस गिर जाती है, इसके वजह से मार्जिनल रेवेन्यू ज्यादा तेजी से गिरता है। समझ में आ गई बातें क्या बोल रहा हूं, प्लीज मुझे बताएँगे। यस, हाँ, तो बोलते हैं दस for any falling average revenue schedule. Falling average revenue schedule मतलब क्या, अगर ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो प्राइसेस कम करनी पड़ेगी, ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो प्राइसेस कम करनी पड़ेगी। मतलब कि ये बात कर रहा है बेटा इम्परफेक्ट कंपटीशन की, समझा गया? हाँ, तो बोलते हैं जब भी आप इम्परफेक्ट कंपटीशन में पड़ेंगे तो डिमांड कर्व आपका डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा, ज्यादा क्वांटिटी बेचने के लिए प्राइस कम करना पड़ेगा। तो तब हमारा क्या होता है, तब जो है राजा हमारा मार्जिनल रेवेन्यू हमेशा, हमारा मार्जिनल रेवेन्यू बेटा हमेशा क्या होगा, हमेशा कम होगा एवरेज रेवेन्यू से। लेकिन अगर मेरा कांस्टेंट एवरेज रेवेन्यू शेड्यूल है, मतलब क्या, अगर चाहे जितना बेचना हो प्राइस कांस्टेंट रहेगा। अगर कांस्टेंट एवरेज रेवेन्यू शेड्यूल है तो हमारा M R equal to A R होता है। मतलब बेटा ये बात कर रहा है यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन की। इन शॉर्ट वो बोलना चाह रहा है कि परफेक्ट कंपटीशन में average revenue equal to marginal revenue होता है, इम्परफेक्ट कंपटीशन में marginal revenue less than average revenue होता है। बस ये बात समझ में आई या नहीं मुझे बताइए फास्ट।
ये बात समझ में आई है नहीं? ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, प्लीज बताइए मुझे, ठीक है। आगे नेक्स्ट, फिर इसके बाद, हाँ फिर इसके बाद ये तो सब ठीक है, बाकी तो ओके है। आगे बढ़ते हैं, इधर आते हैं, है ना। तो यहाँ पे मैंने एवरेज रेवेन्यू कर्व, अच्छा और एक चीज बता दूं बेटा, आपका जो एवरेज रेवेन्यू कर्व होता है यही आपका डिमांड कर्व होता है, है ना, यही आपका डिमांड कर्व होता है। ये हर टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा होता है, हर टाइप के मार्केट में होता है। ये एक बार हम क्विकली आपको बता दे रहे हैं ये भी चीज कि एवरेज रेवेन्यू कर्व ही हमारा क्या होता है, डिमांड कर्व होता है, चाहे कोई भी टाइप का ऑर्गेनाइज, कोई भी टाइप का मार्केट हो वहां पे, ठीक है। तो इसका भी एक्सप्लेनेशन क्विकली बता रहा हूं, एकदम प्लीज ध्यान देंगे कि एवरेज रेवेन्यू कर्व यही मेरा डिमांड कर्व होता है। हैं? कैसे सर, ये कैसे होता है, चलिए देखते हैं। तो समझो बेटा मैं बना रहा हूं, ये है हमारा वाई एक्सिस और ये है हमारा बेटा एक्स एक्सिस, ठीक है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ठीक है। हम जनरली बेटा एक्स एक्सिस में क्या करते हैं, यहां पे बेटा हम प्लॉट करते हैं क्वांटिटी को, एंड यहां पे बेटा हम प्लॉट करते हैं प्राइस को। क्या प्राइस को ही मैं एवरेज रेवेन्यू बोलता हूं क्या? हाँ सर, हम प्राइस को ही एवरेज रेवेन्यू बोलते हैं। हमने अभी जस्ट देखा था इम्परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, अगर मुझे ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो प्राइस कम करनी पड़ेगी, मतलब कि इम्परफेक्ट कंपटीशन में डाउनवर्ड स्लोपिंग बनता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग बनेगा क्या, एवरेज रेवेन्यू कर्व। कैसे? देखो, अगर मुझे राजा, अगर मुझे ज्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो क्या प्राइस कम करनी रखनी पड़ेगी क्या? हाँ, अगर कम क्वांटिटी बेचनी है तो ज्यादा प्राइस भी चार्ज कर सकता हूं, राइट। तो अब मुझे बताइए ये एवरेज रेवेन्यू कर्व क्या बता रहा है, एवरेज रेवेन्यू कर्व क्या बता रहा है? ये हमें बता रहा है कि अलग अलग क्वांटिटी, ये हमें बेटा बता रहा है कि अलग अलग क्वांटिटी के लिए हमारी कितनी कितनी प्राइस चार्ज होगी, हमारी कितनी कितनी प्राइस चार्ज होगी। क्या यही चीजें, क्या यही चीजें आपको डिमांड कर्व भी बताता है क्या? हाँ, कि अलग अलग प्राइस पे कितनी कितनी क्वांटिटी है। तो जो हरकतें एवरेज रेवेन्यू कर रहा है वही हरकतें डिमांड कर्व करता है। इसलिए हर टाइप के मार्केट में एवरेज रेवेन्यू कर्व ही डिमांड कर्व होता है। ये समझा बात, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है सर। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट। तो यहां पे बात करेंगे अभी डिमांड कर्व की, तो मैंने आपको अभी एकदम समरी ये बता रहे हैं, प्लीज ध्यान देंगे। क्या बोल रहे हैं कि अगर इम्परफेक्ट कंपटीशन होता है तो डिमांड कर्व या average revenue curve downward sloping होता है, है ना। तो एवरेज रेवेन्यू कर्व देखो, ये, ये एवरेज रेवेन्यू है, मैंने बोला मार्जिनल रेवेन्यू जो है ना वो एवरेज रेवेन्यू के नीचे होता है इम्परफेक्ट कंपटीशन में। क्यों? क्योंकि मार्जिनल रेवेन्यू ज्यादा तेजी से गिरता है, इसलिए इसके नीचे है बेटा मार्जिनल रेवेन्यू कर्व। समझा आपको? मैंने क्या बोला, देखो ये इम्परफेक्ट कंपटीशन का है, एवरेज रेवेन्यू डाउनवर्ड स्लोपिंग, इसके नीचे होता है मार्जिनल रेवेन्यू क्योंकि मार्जिनल रेवेन्यू ज्यादा तेजी से गिरता है। यस, अच्छा मुझे बताइए बेटा, जहां पे आपका मार्जिनल रेवेन्यू जीरो होता है ना, वहीं पे आपका टोटल रेवेन्यू जो है ये मैक्सिमम होता है। तो चेक करो हमारे इस टेबल में, हमारे इस टेबल में चेक करो, जहां पे आपका मार्जिनल रेवेन्यू जीरो है वहीं पे आपका टोटल रेवेन्यू जो है मैक्सिमम होगा। देखो ये क्यों मैक्सिमम लेवल है, क्योंकि इसके बाद टोटल रेवेन्यू में वैल्यू गिर रही है। तो टोटल रेवेन्यू पहले इंक्रीज हो रहा था, फिर टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम हुआ और फिर टोटल रेवेन्यू डिक्रीज हुआ। तो इसीलिए टोटल रेवेन्यू का जो कर्व है ना बेटा, कहां पे, हमारे इम्परफेक्ट कंपटीशन में वो ऐसा बनता है। देखो वो ऐसा बनता है, मतलब क्या, पहले ये बढ़ता है टोटल रेवेन्यू, फिर मैक्सिमम होता है और फिर गिरना चालू होता है। ये समझ में आ गया। और जहां पे आपका एमआर जीरो होता है वहां पे टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम होता है। ये इम्परफेक्ट कंपटीशन हो गया। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे बेटा परफेक्ट कंपटीशन की। तो परफेक्ट कंपटीशन में सर क्या होता है, यहां पे आपका डिमांड कर्व परफेक्टली इलास्टिक होता है, जैसे मैंने आपको अभी समझाया जस्ट, आपका हॉरिजॉन्टल डिमांड कर्व होता है parallel to the X axis, horizontal demand curve parallel to the X axis होता है ऐसा, और जितना एवरेज रेवेन्यू है उतना ही मार्जिनल रेवेन्यू है। तो देखो क्या है, सुनना बात ध्यान से, हमारा जो एवरेज रेवेन्यू है वही तो मार्जिनल रेवेन्यू होता है, कहां, परफेक्ट कंपटीशन में। इसका मतलब कि जो एवरेज रेवेन्यू कर्व होता है वही हमारा मार्जिनल रेवेन्यू कर्व होता है। और अभी जस्ट मैंने आपको पढ़ाया कि एवरेज रेवेन्यू कर्व ही डिमांड कर्व होता है। तो बेटा हमारे परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, ये चीज होती है, average revenue equal to marginal revenue equal to demand curve. लेकिन हमारे इम्परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, यहां पे average revenue downward sloping, average revenue curve ही डिमांड कर्व है, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग है, मार्जिनल रेवेन्यू का कर्व इस, इसके नीचू होता है, इसके नीचू, और टोटल रेवेन्यू तो ऐसा बनता है। ठीक है, चलिए सो यहां पे ये भी बात होगी। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट आता है ये, इस पे बहुत सारे एमसीक्यूज आते हैं, इस हमारे पॉइंट पे, इस हमारे फॉर्मूला पे बहुत सारे एमसीक्यूज आते हैं। ठीक है, चलो आइए ध्यान देंगे।
यस प्लीज ध्यान देंगे बेटा। हाँ तो यहाँ पे प्लीज ध्यान देंगे। यस, तो ये फॉर्मूला का मैं ना डेरिवेशन बताता हूं कि ये फॉर्मूला आया कैसे, मैं ये समझाता हूं बच्चों को जनरली, ठीक है, हमारे रेगुलर क्लास में। तो अभी हम इसके डेरिवेशन में नहीं जाएंगे, सिर्फ फॉर्मूला को याद रखेंगे कि marginal revenue is equal to average revenue into E minus one upon E. या इसी चीज को बेटा मैं लिख सकता हूं, इसी चीज को मैं लिख सकता हूं कि marginal revenue is equal to average revenue into one minus one upon E. ऐसे भी लिख सकता हूं इसको मैं, समझ में आ रहा है? मैं इस चीज को ऐसे भी लिख सकता हूं, दोनों एक ही बात है, है ना, दोनों सेम चीज है। अब आपको एमसीक्यू आता है कि मुझे बताइए, अगर यहां पे मैंने बोला कि ई की वैल्यू, हमने बोला कि ई, ये ई की वैल्यू है वन, अगर ई की वैल्यू है बेटा वन तो क्या होगा? तो वन माइनस वन हो जाएगा zero, zero upon one zero, और zero into A R zero, तो मार्जिनल रेवेन्यू आ जाएगा जीरो। तो जब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड वन होता है, ई क्या है बेटा, ई आपका यह है प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, ठीक है, यह है ई यहां पे। तो जब हमारा ई होता है वन तो मार्जिनल रेवेन्यू आता है जीरो। और अभी मैंने आपको बोला कि जब मार्जिनल रेवेन्यू जीरो होगा तो टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम होता है। तो जब मार्जिनल रेवेन्यू जीरो होता है तो टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम होता है, समझा गया? तो ऐसा सवाल आ सकता है कि अगर हमारा E है इक्वल टू वन तो टोटल रेवेन्यू के का क्या हाल होगा? टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम होगा, समझा? अगर E की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, समझो मैंने बोला E की वैल्यू है थ्री, तो मैं बोलूंगा marginal revenue is equal to A R into three minus one upon three. तो ये हो जाएगा बेटा कि M R equal to two by three A R. मतलब क्या पॉजिटिव वैल्यू आएंगे क्या? कुछ माइनस में आएगा ही नहीं, यहां पे पॉजिटिव वैल्यू आएगी, है ना। तो आंसर क्या है कि जब हमारा, जब हमारा E ग्रेटर देन वन है तो एम आर पॉजिटिव होता है, और जब हमारा एम आर पॉजिटिव था, मतलब क्या, देखो इधर देखो एम आर पॉजिटिव है मतलब क्या, इस एरिया में इधर तक, इधर तक एम आर इधर तक पॉजिटिव है, क्योंकि इसके नीचे नेगेटिव हो रहा है, एम आर इसके नीचे नेगेटिव हो रहा है, तो यहां तक क्या हो रहा है, यहां तक मेरा जो, जो टोटल रेवेन्यू है वो इंक्रीज हो रहा है, टोटल रेवेन्यू बढ़ते जा रहा है। तो देखो when MR is positive total revenue is rising, ये समझा गया आपको? When MR is, uh, positive total revenue is rising. आगे बोलता है when E is less than 1, जब इलास्टिसिटी की वैल्यू लेस देन 1 है फिर क्या होगा? देखो अगर इलास्टिसिटी की वैल्यू लेस देन 1 हो गई तो क्या होगा? समझो हमने लिया 0.3, तो MR is equal to AR into 0.3 minus 1 upon 0.3, तो ये हो जाएगा average revenue into minus point seven upon point three. तो इसकी वैल्यू बेटा आएँगी माइनस में, तो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू माइनस हो जाता है, मतलब नेगेटिव आता है अगर हमारा E is less than 1। और जब हमारा मार्जिनल रेवेन्यू गिरता है, चेक करो यहां पे, चेक करो इस डायग्राम में बेटा, देखो ना इस डायग्राम में जब हमारा मार्जिनल रेवेन्यू गिर माइनस में है, मतलब क्या ये, ये पार्ट है मार्जिनल रेवेन्यू का, मतलब कि इसके बाद वाला पॉइंट, इसके बाद वाला पार्ट, जब मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव है तो टोटल रेवेन्यू आपका गिर रहा है। बस यही चीज लिखिए, देखो कि when marginal revenue is negative total revenue is क्या बताइए, फॉलिंग। तो ये एमसीक्यू आता है, very very important, very very important, ठीक है। नेक्स्ट, अब हमने बेटा आपको पढ़ाया था, अ, geometric method of point elasticity of demand, याद आ रहा है ज्योमेट्रिक मेथड? उसमें हमने फॉर्मूला पढ़ा था बेटा lower segment upon upper segment, कुछ याद आ रहा है? ऐसा हम पढ़ते हैं ज्योमेट्रिक मेथड है ना, पॉइंट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में ज्योमेट्रिक मेथड हम पढ़ते हैं कि elasticity of demand is lower segment upon upper segment. ऐसा कुछ याद आ रहा है आपको? धुंधला धुंधला है, ऐसा कुछ याद आ रहा है आपको? धुंधला धुंधला बताइए। हाँ सर, इसमें हमने पढ़ा था कि अगर हमारा डिमांड कर्व टची टची होता है, देखो यहां पे हमारा डिमांड कर्व टची टची है, ये वाई एक्सेस एक्स एक्सेस दोनों को टच कर रहा है, इसको और इसको दोनों को टच कर रहा है। जब डिमांड कर्व टची टची होता है तो क्या होता है कि हमारे मिड पॉइंट पे, ये क्या है, ये मिड पॉइंट है, यहां पे इलास्टिसिटी इक्वल टू 1 होता है। देन इसके लोअर सेगमेंट में क्या होता है, इसके लोअर सेगमेंट में इलास्टिसिटी की वैल्यू लेस देन 1 होती है, और इसके अपर सेगमेंट में इलास्टिसिटी की वैल्यू ग्रेटर देन 1 होती है। याद आ रहा है क्या कुछ? तो आपको ऐसा भी सवाल आ सकता है कि on the lower portion of demand curve marginal revenue क्या होगा। तो जब लोअर पोर्शन डिमांड कर्व का है मतलब वो इसकी बात कर रहा है, और जब E is less than 1 तो मार्जिनल रेवेन्यू नेगेटिव।
ऐसा पूछेंगे कि अगर डिमांड कर्व बोथ एक्सेस को टच कर रहा है तो अपर सेगमेंट वाले डिमांड कर्व पे मार्जिनल रेवेन्यू की वैल्यू क्या होगी? तो अपर सेगमेंट वाले डिमांड कर्व में इलास्टिसिटी ग्रेटर देन वन होता है, और जब इलास्टिसिटी ग्रेटर देन वन होता है तब हमारा मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव होता है। क्या समझ रहा है क्या कि कैसा सवाल भी बन के आ सकता है? ये भी मैंने मेरे नोट्स में दिया हुआ है, ये देखिए, ये भी मैंने मेरे नोट्स में दिया है कि on the upper portion of demand curve marginal revenue will be positive, on the lower portion of demand curve marginal revenue will be negative. अगर मिड पॉइंट देखें हम, डिमांड कर्व का मिड पॉइंट देखें जहां पे इलास्टिसिटी वन होती है वहां पे मार्जिनल रेवेन्यू जो है आपका जीरो आएगा। जहां पे इलास्टिसिटी वन होती है वहां पे आपका मार्जिनल रेवेन्यू जीरो आता है। क्या जबरदस्त कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं बताइए फास्ट, क्या पक्का सबको समझ में आ रहा है? प्लीज वीडियो को लाइक करके बताएंगे, वीडियो को जल्दी से बड़ा लाइक ठोकेंगे और मुझे बताएंगे क्या बात समझ में आ गई है। लास्ट जो दो पॉइंट है आपको याद रखना है, बिहेवियरल प्रिंसिपल्स, इसके हम डिटेल्स में अभी नहीं जाएंगे, बस याद रखेंगे इसमें कि देखिए भैया जी, देखिए कि अगर कभी भी एक फर्म, कभी भी एक फर्म जब अपने गुड्स वगैरह बेच रही है तो अगर उन, उसका प्राइस टोटल वेरिएबल कॉस्ट से भी कम होता है तो उसे प्रोडक्शन बंद कर देना चाहिए, शट डाउन कर देना चाहिए। समझ में आ रहा है? तो बोलते हैं सिंपल भाषा में कि when, when price is less than average variable cost तो हमें हमारे फर्म को शट डाउन कर लेना चाहिए। या इसमें बोलते हैं कि हाँ, हम प्राइस को ए आर भी लिख सकते हैं, तो इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं कि A R average revenue less than average variable cost, तो यहां पे शट डाउन कर देना चाहिए आपको फर्म को। या हम बोल सकते हैं शट डाउन पॉइंट क्या होता है? शट डाउन पॉइंट बोलते हैं, शट डाउन पॉइंट होता है when A R is equal to A C, when, uh, sorry, A R is equal to A V C. इसे मैं बोलता हूं बेटा शट डाउन पॉइंट। क्या बोलते हैं इसे? शट डाउन पॉइंट हम इसे बोलते हैं। तो अगर हमारे फर्म में अगर हम एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी रिकवर नहीं कर पा रहे तो हमें बिजनेस को बंद कर देना चाहिए। एंड बेटा फाइनली जो है यहां पे आएंगे, नेक्स्ट आएंगे आखिरी प्रिंसिपल जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक फर्म मैक्सिमम प्रॉफिट कब कमा सकता है। तो बोलता है एक फर्म मैक्सिमम प्रॉफिट तभी कमाता है जहां पे M R equal to M C हो। तो याद रखेंगे M R equal to M C is the profit maximising level और दी लॉस मिनिमाइजिंग लेवल।
तो अगर आपके, अगर आपके बेटा फर्म को प्रॉफिट हो रहा है, अगर आपके फर्म को प्रॉफिट हो रहा है तो मैक्सिमम प्रॉफिट कहां पे होगा? जिस लेवल पे एमआर एमसी से इक्वल होगा वहां पे। अगर आपके फर्म को लॉस हो रहा है तो कहां पे मिनिमम लॉस होगा? जहां पे एमआर इक्वल टू एमसी होगा। समझा क्या बात? खत्म। तो MR equal to MC profit maximising level या इसे लॉस मिनिमाइजिंग लेवल भी बोलते हैं। एंड दूसरा बिहेवियरल प्रिंसिपल क्या है कि भैया अगर आपका प्राइस एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को भी रिकवर नहीं कर पा रहा है तो आपको शट डाउन कर देना चाहिए अपने फर्म को, राइट। शट डाउन का मतलब होता है टेम्पररी समय के लिए बंद कीजिए। अगर कल जाके प्राइसेस बढ़ती है तो वापस से आप अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं, समझा। शट डाउन का मतलब परमानेंट क्लोज करना नहीं होता है। जब आपकी प्राइस एवरेज वेरिएबल कॉस्ट से बंद से कम है तो टेम्पररी समय के लिए बिजनेस को बंद रखिए। बाद में जब प्राइस बढ़ेंगे, बाद में जब प्राइसेस बढ़ेंगे तो आप अपने फर्म को वापस चालू कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइज यहां पे हमारा होता है खत्म यूनिट नंबर वन। I hope आपको काफी ज्यादा मजा आया होगा। एंड अब हम Economics Chapter 4 का Unit 2 स्टार्ट करने वाले हैं। यस, Unit 2 का नाम है दोस्तों डिटर्मिनेशन ऑफ प्राइसेस। इस यूनिट को मैंने, इस यूनिट के लिए जो हमने नोट्स बनाए हैं वो बहुत ज्यादा जबरदस्त है। मैंने इसके लिए एक ऐसी समरी बनाई है जिसके अंदर हमने देखा कि इस यूनिट में इंस्टीट्यूट ने 12 सिचुएशंस दिए हैं। अगर हमने इन 12 सिचुएशंस को पढ़ लिया तो ये पूरा का पूरा यूनिट ही हमारा खत्म हो जाता है। तो ये पूरे समरी के थ्रू ही हम आपको इस यूनिट को पढ़ाएंगे एंड आपके बुक में एग्जैक्टली उतनी ही चीजें लिखी है जो मैं आपको बताने वाला हूं। क्या एमसीक्यूज आ सकते हैं वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा हमारे इसी वीडियो में। सो चलिए कंटिन्यू करते हैं एंड हम Economics Chapter 4 का अब यूनिट नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। हाँ, सबसे पहले आप बेटा समझिए इस यूनिट का नाम क्या है, डिटर्मिनेशन ऑफ प्राइसेस, है ना, कि अलग-अलग सिचुएशन पे, अलग-अलग सिचुएशन में प्राइसेस हम कैसे डिटरमिन करते हैं। तो सर इसमें सिचुएशंस क्या-क्या है, तो चलिए पहला सिचुएशन बेटा देखेंगे। इसमें फर्स्ट सिचुएशन आपको यहाँ पे बोला गया है, प्लीज ध्यान देंगे, है ना, एकदम जूम करके बता रहा हूं, देखेंगे। सबसे पहला सिचुएशन है कि अगर, अगर मार्केट प्राइस जो बेटा चल रहा है, अगर मार्केट प्राइस आपके इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है, मार्केट प्राइस अगर इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है तो इसके वजह से प्राइस पे, क्वांटिटी पे क्या असर, क्या इंपैक्ट आता है इसका, ये सवाल है। अच्छा, तो अभी नीचे क्या लिखा है वो सब छोड़ो, आप, आप आइए डायग्राम में, आप इसके डायग्राम में आइए एंड डायग्राम को समझिए कि करना क्या है, है ना। ये डायग्राम हमने हमारे स्वयं हमारे हाथों से बनाया है, प्लीज ध्यान देंगे जी।
चलिए तो प्लीज बेटा यहाँ पे ध्यान देंगे। यस, तो सबसे पहले हमने बनाया डिमांड कर्व, ये ओरिजिनल डिमांड कर्व है और ये सप्लाई कर्व है। सर आपने कैसे बनाया? बेटा देखो, demand curve downward sloping, supply curve upward sloping, तो कोई भी डिमांड कर्व बनाओ ना, इसमें कुछ ये नहीं है कि सर इसको इधर से बनाना है, इधर से नहीं बनाना, ऐसा कुछ नहीं है। Normal demand curve supply curve बनाइए, ठीक है। फिर क्या बनेगा आपके पास? फिर आपको मिलेगा यहाँ पे इक्विलिब्रियम। क्या मिलेगा आपको? यहाँ पे आपको मिलेगा बेटा इक्विलिब्रियम। यहां से आप जब इधर जाएंगे तो आपको इक्विलिब्रियम प्राइस मिलेगा, यहां से आप जब एक्स एक्सिस पर जाएंगे तो आपको मिलेगा इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। खत्म, इतना हो गया। अब समझिए बात को, क्या बोल रहा है क्वेश्चन, क्या बोल रहा है क्वेश्चन? बोल रहा है कि अभी मार्केट में ना ये वाल, अभी ये इक्विलिब्रियम प्राइस है, लेकिन मार्केट में है ना, लेकिन मार्केट में ये वाली प्राइस चल रही है, मतलब मार्केट प्राइस जो है ना ये इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा चल रही है। ये समझा क्वेश्चन क्या है कि वैसे तो ये प्राइस होनी चाहिए थी, वैसे तो ये प्राइस होनी चाहिए थी, समझो मैं बोल रहा हूं ये है दस रुपए, वैसे दस रुपए प्राइस होनी चाहिए थी, लेकिन मार्केट में जो प्राइस चल रही है वो है बेटा समझ लो बारह रुपए। तो फिर अब क्या होगा ये सवाल है बस। तो अब देखो ध्यान देंगे क्या करना है आपको। सबसे पहले, हाँ तो सबसे पहले आपको, आपने ये बना लिया इक्विलिब्रियम प्राइस इक्विलिब्रियम क्वांटिटी इतना हो गया। फिर आप क्या करेंगे, इसके ऊपर इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है ना मार्केट प्राइस, तो इसके ऊपर कहीं से भी एक ऐसा लाइन ड्रॉ करेंगे तो हमें पता चलेगा अच्छा मतलब ये जो बारह रुपए वाली प्राइस है इस पे क्वांटिटी डिमांडेड कितना है, तो इस पॉइंट से डिमांड कर्व तक जाओ तो इस पे मेरा क्वांटिटी डिमांडेड देखो कितना दिख रहा है, इस पे मेरा क्वांटिटी डिमांडेड इतना दिख रहा है, और यही बारह रुपए प्राइस पे क्वांटिटी सप्लाइड कितना है, तो इस पॉइंट से आप क्वांटिटी सप्लाइड तक जाइए, है ना, मतलब सप्लाई कर्व तक जाइए, तो वहां पे आपको मिलेगा यहां पे क्वांटिटी सप्लाइड। बस खत्म हो गया, अभी खत्म हो गया। यही बस आपको बताना था। क्या हो रहा है यहां पे बताइए कि जब इक्विलिब्रियम प्राइस से मार्केट प्राइस ज्यादा होता है तो क्या हो रहा है, इस प्राइस पे क्वांटिटी सप्लाइड ज्यादा है, क्वांटिटी डिमांडेड कम है। तो जब ये सिचुएशन होता है कि मार्केट प्राइस इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है तो हमारा जो क्वांटिटी सप्लाइड होता है वो क्वांटिटी डिमांडेड से ज्यादा होता है। खत्म। अब मुझे एक बात बताइए, सुनना बात ध्यान से, एकदम लॉजिकल चल रहा है बेटा, एकदम लॉजिकल। मुझे एक बात बताइए कि अगर मार्केट में सप्लाई ज्यादा है डिमांड से तो क्या होता है? हमने पढ़ा है ये चीज अगर मार्केट में सप्लाई ज्यादा है ना डिमांड से, इसको बोलते हैं बेटा सरप्लस का सिचुएशन। क्या बोलते हैं इसको? इसे बोलते हैं सरप्लस का सिचुएशन। सर सरप्लस क्यों बोलते हैं? अरे मार्केट में बेचने वाले लोग बहुत हैं, बेचने के लिए क्वांटिटी बहुत है, लेकिन खरीदने के लिए लोग बहुत कम है। खरीदने के लिए जो लोग क्वांटिटी मांग रहे हैं वो बहुत कम है। मतलब सरप्लस का एक्सेस स्टॉक, एक्सेस स्टॉक पड़ा हुआ है सेलर्स के पास। समझ में आ रहा है? एक्सेस स्टॉक पड़ा हुआ है सेलर्स के पास। तो सेलर क्या बोलेगा, अरे यार इतना माल पड़ा है दुकान में, कोई आके खरीद ही नहीं रहा है, इतना माल पड़ा है दुकान में, कोई आके खरीद ही नहीं रहा है। तो सेलर बोलेगा अरे कस्टमर सुनना, अरे सुनना यार, मैं प्राइस कम करता, मैं प्राइस कम करता, लेकिन तू लेके जा यार, इतना माल पड़ा तू लेके जा, कुछ तो लेके जा, ऐसा मत करो यार। तो क्या होता है यहाँ पे प्राइस पे डाउनवर्ड प्रेशर आता है। मतलब कि मार्केट में जो अभी प्राइस चल रही है, मार्केट में जो अभी प्राइस चल रही है ये धीरे धीरे कम होगी। कब तक कम होगी? जो मार्केट में प्राइस चल रही है वो गिरेगी। कब तक गिरेगी? इक्विलिब्रियम लेवल तक गिरेगी। अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए, अगर प्राइस गिरती है तो क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ता है, अगर प्राइस गिरती है तो क्वांटिटी डिमांडेड जो यहां पे था ये बढ़ना चालू करेगा। कब तक बढ़ेगा? इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तक बढ़ेगा। जब प्राइस गिरती है, जब प्राइस गिरती है तो क्वांटिटी सप्लाइड भी गिरता है, तो ये जो क्वांटिटी सप्लाइड है ये गिरेगा। कब तक गिरेगा? इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तक। तो बस खत्म। यहां पे लिख देना है कि प्राइस गिरेगा, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ेगा, क्वांटिटी सप्लाइड गिरेगा। यही इसका आंसर है, यही इसका आंसर है। किस चीज का आंसर है ये? कि अगर मार्केट में मार्केट प्राइस इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है तो क्या होता है? ये होता है। बस खत्म हो गया, पहला सिच्चू खत्म। चेक करो, चेक करो, चलो जल्दी से। पह-, देखो मैं पहले वाले में थोड़ा आपको ज्यादा एक्सप्लेन किया, अभी आगे तुरंत जल्दी होगा, अभी फास्ट होगा थोड़ा सा, ठीक है, ध्यान दीजिए। चलिए यस, तो अभी देखो तुरंत तुरंत देखेंगे, आइए। तो क्या हो रहा है, जब मार्केट प्राइस इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है तो क्या होता है कि करंट मार्केट प्राइस पे हमारा क्वांटिटी सप्लाइड ज्यादा होता है क्वांटिटी डिमांडेड से, सरप्लस का सिचुएशन होता है, जिसके वजह से क्या असर, क्या इफेक्ट आएगा इसका? इसका इफेक्ट आएगा कि प्राइस पे डाउनवर्ड प्रेशर आएगा, प्राइस गिरेगी हमारी, और जब हमारी प्राइस गिरती है तो क्वांटिटी सप्लाइड भी गिरता है पर क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ता है। कब तक बढ़ेगा, कब तक गिरेगा quantity supplied? Up to equilibrium.
खत्म, यही है, बताइए। हो गया पहला सिचुएशन खत्म। ये समझ में आया कि नहीं बताइए फास्ट जल्दी से। नेक्स्ट क्या है? अच्छा, अगर मार्केट प्राइस इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है तो क्या ऐसा हो सकता है कि मार्केट प्राइस इक्विलिब्रियम प्राइस से कम हो कभी? यस, तो वही अगला सिचुएशन है। बोलता है कि अगर देखो सिचुएशन नंबर टू है ना, सिचुएशन नंबर टू देखेंगे, अगर हमारा मार्केट प्राइस कम है इक्विलिब्रियम प्राइस से तो फिर क्या होगा? नीचे क्या लिखा है वो छोड़ो, अपन डायग्राम बनाते हैं। तो डायग्राम में क्या करना है, सबसे पहले डायग्राम में क्या करना है, सबसे पहले जो है आप क्या बनाएंगे भैया, सबसे पहले डिमांड कर्व बनाओ, सप्लाई कर्व बनाओ एंड इसका इक्विलिब्रियम बनाओ। बस सबसे पहले आपको यही हरकतें करनी है, मतलब ओरिजिनल इक्विलिब्रियम बना लो बस। तो करंटली मार्केट में प्राइस, करंटली मार्केट में प्राइस इतनी होनी चाहिए थी, इक्विलिब्रियम प्राइस जितनी होनी चाहिए थी, लेकिन मार्केट में प्राइस इससे कम है, इससे कम प्राइस है मार्केट में। तो अब इस प्राइस पे कितना क्वांटिटी सप्लाइड, कितना क्वांटिटी डिमांडेड है, इसके लिए यहां से लाइन खींचना पड़ेगा। देखो देखो समझो बात, इसके लिए क्या करूंगा मैं, मुझे ये देखना है कि इस प्राइस पे कितना क्वांटिटी सप्लाइड है, तो इस इधर से मुझे सप्लाई कर तक लाइन खींचनी पड़ेगी। ये सप्लाई कर्व है, यहां तक लाइन खींचा और वहां से फिर नीचे आया, तो मुझे पता चला कि इस, इस प्राइस पे हमारा क्वांटिटी सप्लाइड है इतना, और इस प्राइस पे क्वांटिटी डिमांडेड कितना होगा, तो यहां से डिमांड कर्व तक जाओ, तो यहां से डिमांड कर्व तक जाओ और यहां से पता चलेगा कि ये मेरा क्वांटिटी डिमांडेड है। ओ सर सर सर, मतलब कि अब क्या हो रहा है कि जो मार्केट प्राइस है उस पे क्वांटिटी डिमांडेड ज्यादा है, क्वांटिटी सप्लाई कम है, क्वांटिटी डिमांडेड ज्यादा है, क्वांटिटी सप्लाई कम है। तो इसको कैसे लिखते हैं सर, इसको कैसे लिखते हैं सर, इसको ऐसे लिखते हैं कि quantity demanded is greater than quantity supplied, correct. ये समझा कि नहीं, कैसा है ये? अच्छा, इसको बोलते हैं बेटा, इसको देखो, इसके दो नाम हैं, इसको बोलते हैं एक्सेस डिमांड का सिचुएशन, या तो मैं इसको बोल सकता हूं शॉर्टेज का सिचुएशन, शॉर्टेज है ना। एक्सेस डिमांड क्यों? क्योंकि जितना सप्लाई हो रहा है मार्केट में उससे ज्यादा लोग डिमांड कर रहे हैं, ठीक है। तो एक्सेस डिमांड, या इसे बोल सकता हूं शॉर्टेज का सिचुएशन। शॉर्टेज मतलब क्या? अरे कस्टमर खरीदना चाहता है प्रोडक्ट, लेकिन मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है। अब ये मैंने आपको पढ़ाया था, हाँ ये मैंने आपको पढ़ाया था कि जब डिमांड सप्लाई से ज्यादा होता है मार्केट में तो कस्टमर बोलता है सप्लायर को, सप्लायर मुझे जो प्रोडक्ट चाहिए ना वो कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है, तो कुछ भी कर, तू कहीं से भी प्रोडक्ट ला, मेरे को नहीं मालूम, तेरे को जितना पैसा होना ले, पर मेरे को प्रोडक्ट होना। मतलब क्या, प्राइसेस पे अपवर्ड प्रेशर आता है। यहाँ पे प्राइस पे अपवर्ड प्रेशर आएगा। क्या आएगा? प्राइस पे अपवर्ड प्रेशर आएगा। कहाँ तक बढ़ेगी प्राइस? इक्विलिब्रियम प्राइस तक बढ़ेगी। अच्छा, जब प्राइस बढ़ती है तो क्या होता है? जब प्राइस बढ़ती है तो क्या होता है? क्वांटिटी डिमांडेड गिरता है, क्वांटिटी सप्लाई बढ़ता है, है ना। तो देखो क्वांटिटी डिमांडेड जो है ये गिरेगा, कब तक गिरेगा? इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तक। क्वांटिटी सप्लाइड बढ़ेगा, कब तक बढ़ेगा? इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तक। खत्म। तो यही आंसर है इसका कि जब हमारा मार्केट प्राइस इक्विलिब्रियम प्राइस से कम होता है तो क्या होता है? ये होता है। खत्म हो गया बेटा, खत्म, टाटा बाय बाय। चलिए जल्दी से देखेंगे इसको। यस, तो देखो क्या लिखा है, देखो क्या लिखा है, चलिए पढ़ेंगे एक बार। बोलते हैं जब मार्केट प्राइस कम है इक्विलिब्रियम प्राइस से तो क्वांटिटी सप्लाइड हमारा कम होता है क्वांटिटी डिमांडेड से। इसको शॉर्टेज का सिचुएशन बोलता हूं मैं। नेक्स्ट आगे, इससे अपवर्ड प्रेशर आता है प्राइस पे, अपवर्ड प्रेशर आता है प्राइस पे। एंड जब प्राइस बढ़ती है तो क्वांटिटी सप्लाइड भी बढ़ता है क्योंकि डायरेक्ट रिलेशन होता है। एंड जब प्राइस बढ़ती है तो क्वांटिटी डिमांडेड गिरता है क्योंकि इनवर्स रिलेशन होता है। और कब तक ये बढ़ेगा, कब तक गिरेगा? Up to equilibrium. क्या जोरदार हो गया सर बात है, क्या जोरदार बात हो गई, बताइए, जबरदस्त है कि नहीं मुझे बताइए फास्ट। हाँ चलिए जबरदस्त, चलो आगे नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। तो ये तो सर बातें हो गई हमारी खत्म। नेक्स्ट चलो चलो अब बात करेंगे अगली। अब देखो अब थोड़ा क्विक चलेंगे, हल्का सा जल्दी चलेंगे। नेक्स्ट बोलता है सिचुएशन, थर्ड सिचुएशन देखेंगे। टोटल बारह ही सिचुएशन है, ठीक है, जल्दी हो जाएंगे, टेंशन मत लो अभी। नेक्स्ट सिचुएशन है इंक्रीज इन डिमांड। बोलता है अगर क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन में सिर्फ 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 इतना लिखा है कि डिमांड के इंक्रीज होने के वजह से equilibrium price and equilibrium quantity पे क्या असर पड़ेगा, तो क्या करेंगे, ये करेंगे। अगर डिमांड इंक्रीज होता है तो इससे हमारे equilibrium price and equilibrium quantity पे क्या असर पड़ेगा ये बताना है। इसको रट्टा नहीं मारना है प्लीज, नो रट्टा। आप एमवी सर के क्लास में हैं, है ना, नो रट्टा प्लीज, इसको रट्टा नहीं मारना है। मैं बता रहा हूं क्या करना है। सबसे पहले क्या करेंगे, डायग्राम बनाएंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, डायग्राम बनाएंगे। कैसे बनाते हैं डायग्राम? सबसे पहले ओरिजिनल डिमांड कर, एंड ओरिजिनल सप्लाई कर्व बनाओ एंड इसका इक्विलिब्रियम बना दो, खत्म हो गया हमारा ये काम, हमारा हो गया, इतना हमारा हो गया। सबसे पहले ये बनाना, सबसे पहले ओरिजिनल इक्विलिब्रियम बनाना हमेशा, ठीक है सर। अब बोल रहा है कि हमें बताइए, अब वो बोल रहा है कि अगर हमारा, क्या बोला था उसने, अगर हमारा डिमांड इंक्रीज होता है तो क्या होगा। ठीक है चलो डिमांड को इंक्रीज करो, तो ये हमारा डिमांड कर्व है, ये सप्लाई कर्व है। डिमांड को इंक्रीज करो तो क्या होगा, डिमांड को अगर इंक्रीज करेंगे तो डिमांड में राइटवर्ड शिफ्ट आएगा, तो डिमांड को इंक्रीज कर दो। मैंने डिमांड को इंक्रीज कर दिया है, करेक्ट। तो अब नया इक्विलिब्रियम, क्या मेरा नया इक्विलिब्रियम यहां पे आएगा क्या? हाँ, ये होगा मेरा नया इक्विलिब्रियम। यस और नो मुझे बताइए, ये होगा मेरा नया इक्विलिब्रियम। अरे भाई साहब रुको, अपना वो मिट गया गलती से, कोई बात नहीं। तो मैंने डिमांड को इंक्रीज किया, ठीक है, डिमांड को इंक्रीज किया, फिर क्या किया मैंने, फिर मैंने यहां से इक्विलिब्रियम बनाया, ठीक है, तो यहां से मैंने नया इक्विलिब्रियम मुझे मिल गया, समझ में आ रहा है। तो क्या हुआ, जो पुराना इक्विलिब्रियम था, पुराना इक्विलिब्रियम प्राइस था, इससे नया वाला प्राइस बढ़ गया है, और जो पुराना इक्विलिब्रियम क्वांटिटी था इससे भी इक्विलिब्रियम क्वांटिटी बढ़ चुकी है। तो जब डिमांड इंक्रीज होता है तो क्या होता है, इक्विलिब्रियम प्राइस एंड क्वांटिटी दोनों इंक्रीज होते हैं। देखो क्या लिखा है, दोनों यहां पे इंक्रीज होंगे। ये याद रखने की जरूरत है क्या? नहीं, डायग्राम बनाने की जरूरत है बस। डायग्राम बनाओ, आंसर निकालो, डायग्राम बनाओ, आंसर निकालो, बस। समझ में आ गया? आगे नेक्स्ट सिचुएशन, सर इसमें आपने सप्लाई को क्यों नहीं बढ़ाया? बेटा जितना बोला उतना करना, यहां पे बोला क्या सप्लाई के साथ कुछ करने के लिए? नहीं, तो उसको रहने दो ना वैसे ही। अगला देखेंगे, अगला नेक्स्ट, अगला है बेटा कि अगर डिक्रीज इन डिमांड हुआ तो, अगर हमारा डिमांड जो है वो डिक्रीज होता है तो इससे क्या असर पड़ेगा? कुछ नहीं करना है, डायग्राम बनाओ पहले, आ जाओ डायग्राम बनाएंगे। हाँ चलिए तो डायग्राम बनाएंगे, आइए। सबसे पहले क्या करेंगे, original demand curve, original supply curve, original equilibrium, बस। कैसे भी बनाओ ये डिमांड का सप्लाई कर्व और ये इक्विलिब्रियम, बस कैसे भी बनाना है रफ में, ठीक है। तो ये मेरा डिमांड कर्व, ये मेरा सप्लाई कर्व। बोलता अब आप डिमांड को डिक्रीज करके देखो तो इससे क्या असर आता है वो बताओ। हमने बोला ओके ये लो, मैं डिमांड को डिक्रीज कर रहा हूं, मैंने डिमांड को डिक्रीज कर दिया, करेक्ट, डिमांड को मैंने डिक्रीज कर दिया। थोड़ा सा हमारा टेढ़ा लाइन बना है, कोई बात नहीं, इतना भी चला लेना बेटा, है ना।
हाँ ठीक है अभी, हाँ चलो अब ज्यादा अच्छा है, ठीक है। तो हमारा डिमांड डिक्रीज हो गया। अब यहाँ पे नया इक्विलिब्रियम का है, ये नया डिमांड कर्व और ये नया सप्लाई कर्व, मतलब ओरिजिनल सप्लाई कर्व, ये नया डिमांड कर्व, तो ये आ जाएगा मेरा नया इक्विलिब्रियम, ये आ जाएगा। यस नो बताइए क्या हो रहा है यहाँ पे, बताइए। हमारा इक्विलिब्रियम प्राइस भी गिर गया, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी भी गिर गया। चेक करो क्या यही इफेक्ट होता है क्या? अरे हाँ सर, अरे हाँ सर यही है। देखो the effect on the, the effect on equilibrium price decrease, effect on equilibrium quantity decrease, किसका? इसका इफेक्ट। खत्म, खत्म हो गया, चार सिचुएशन खत्म है, चार सिचुएशन खत्म। क्या जोरदार बात है सर, जबरदस्त है ना, जबरदस्त। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, चलो अगला देखेंगे, अगला देखेंगे, बोलते हैं अच्छा पांचवा सिचुएशन, बोले अगर सिर्फ सप्लाई बढ़ा तो, अगर सिर्फ सप्लाई इंक्रीज होता तो क्या होगा? ठीक है कुछ नहीं करेंगे, डायग्राम बनाएंगे, आ जाओ डायग्राम बनाते हैं। ओ हो हो सर मजा आ रहा है, डायग्राम बनाएंगे। सबसे पहले ओरिजिनल डिमांड कर्व है, देन ओरिजिनल सप्लाई कर्व और ओरिजिनल इक्विलिब्रियम। बस सर ये तो हमारा बन गया, ये तो हमारा बन गया। ठीक है सर, अब क्या करना है मुझे, मुझे जो है सप्लाई को इंक्रीज करना था, करेक्ट, मुझे सप्लाई को इंक्रीज करना है। ठीक है सर आ जाओ आ जाओ। तो सप्लाई को इंक्रीज करूंगा तो राइटवर्ड शिफ्ट आएगा। ओके, तो सप्लाई में राइटवर्ड शिफ्ट बता दो, तो ये रहा सप्लाई का राइटवर्ड शिफ्ट, मैंने सप्लाई में राइटवर्ड शिफ्ट बना दिया। अच्छा अब क्या करेंगे बताइए, अब हम क्या करेंगे? अब जो है नया इक्विलिब्रियम कहां पर है, ये नया सप्लाई कर्व, ये पुराना डिमांड कर्व, तो ये है नया इक्विलिब्रियम है। क्या हो रहा है चेक करो, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है यहां पे? मेरा प्राइस गिर रहा है पर क्वांटिटी बढ़ रहा है, प्राइस गिर रहा है क्वांटिटी बढ़ रहा है। चेक करो, अरे चेक करो रे राजा, चेक करो। इक्विलिब्रियम प्राइस आपका गिरेगा, इक्विलिब्रियम प्राइस आपका गिरेगा, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी आपका बढ़ेगा। क्या ये याद रखने की जरूरत थी क्या? नहीं रे, सिर्फ डायग्राम बनाओ, डायग्राम बनाओ आंसर आता है, समझ गए? डायग्राम बनाओ आंसर आता है। हमने अभी निकाला ना, देखो ना डायग्राम के हिसाब से प्राइस गिरा और क्वांटिटी बढ़ा, चेक कर लो। डन डन, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। इसी प्रकार से मुझे बताइए छठवा, देखो भैया आधा तो हो भी गया, आधा यूनिट खत्म, छठवें पॉइंट पे हम, छठवें सिचुएशन में, टोटल बारह सिचुएशन है। सिक्स्थ सिचुएशन देखो जल्दी से, बोलता है डिक्रीज इन सप्लाई। क्या बोला उसने?
क्या बोला उसने, बोलो डिक्रीज इन सप्लाई, है ना। तो डिक्रीज इन सप्लाई में क्या होगा, कुछ नहीं करना है, दनादन डायग्राम बनाएंगे, दनादन डायग्राम बनाएंगे, क्या होगा इसको, हाँ चलिए, तो इसमें जो है दनादन आपको क्या करना है, डायग्राम बनाना है। तो अभी डिक्रीज करो सप्लाई कर, तो हमारा original demand curve, original demand curve, original supply curve और ओरिजिनल इक्विलिब्रियम। अभी डिमांड सप्लाई कर्व को डिक्रीज करो, सप्लाई कर्व को डिक्रीज करो जल्दी से, ये सप्लाई कर्व को डिक्रीज करो जल्दी से। तो चलो ठीक है सर, हमने सप्लाई कर्व को डिक्रीज कर दिया, मतलब लेफ्टवर्ड शिफ्ट बता दिया। सप्लाई कर्व को डिक्रीज करना मतलब क्या, लेफ्टवर्ड शिफ्ट बनाना, करेक्ट करेक्ट, ठीक है। नया इक्विलिब्रियम कहां पर है, ये मेरा नया इक्विलिब्रियम यहां पे आ रहा है। क्या हो रहा है यहां पे बताओ, कोई बचा, मुझे बता सकता है क्या हो रहा है यहाँ पे? यहां पे जो है मेरा प्राइस बढ़ रहा है और क्वांटिटी गिर रहा है। चेक करो क्या यही आंसर है क्या, चेक करो क्या यही आंसर है कि प्राइस जो है बढ़ रहा है और क्वांटिटी जो है गिर रहा है। खत्म बेटा, छठवां भी हमारा खत्म हो गया है। मुझे बताइए कोई भी डाउट है अभी तक, कोई भी डाउट है अभी तक, कुछ भी? बिल्कुल नोदम वाला बेटा चैप्टर है। क्या जोरदार चीज है सर, ये तो आसान है बहुत ज्यादा, हमें डिफिकल्ट लग रहा था सर, ये आसान है, है कुछ है ही नहीं सर ये तो यूनिट में, हम खामखा चैप्टर फोर से घबराते हैं, कुछ है ही नहीं चैप्टर फोर में, है चैप्टर फोर में कुछ है ही नहीं। चलो अब आपके बुक में एक ऐसा टॉपिक दिया है जिसको बोलते हैं साइमल्टेनियस चेंज। ऐसा देखना आपके बुक में, आपके स्टडी मैटर में एक ऐसा पॉइंट दिया होगा साइमल्टेनियस चेंज, कि साइमल्टेनियस चेंज के वजह से क्या होता है। साइमल्टेनियस मतलब क्या, अभी तक सिर्फ डिमांड कर्व बदल रहा था, सिर्फ सप्लाई कर्व बदल रहा था, अगर ये दोनों साथ में बदले तो यही है। अगला पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट, अगर समझ लो डिमांड और सप्लाई दोनों बढ़ते हैं, बट इसमें बेटा तीन सिचुएशन हो सकते हैं, है ना। इसको हम लिख लेते हैं पहले, ठीक है। चलो इसको हम एक जगह पे नोट करते हैं, कोई मेरे साथ नोट करेगा प्लीज? क्या कोई मेरे साथ ये नोट करेगा प्लीज? मैं बोल रहा हूं देखो मेरी बात सुनो ना, मैं क्या बोल रहा हूं सुनो तो सही, सुनो ना मेरी बात है, मैं अच्छी बात बोल रहा हूँ, सही में आपको अच्छा लगेगा, सुनो तो। मैं क्या बोल रहा हूं कि increase in demand, increase in demand जो है, डिमांड भी इंक्रीज हो रहा है और सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा है, डिमांड भी इंक्रीज हो रहा है बेटा और सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा है। बट बेटा इसमें तो तीन बातें हो सकती हैं, तीन बातें हो सकती है। सर क्या तीन बातें हो सकती है? या तो ऐसा हो सकता है केस वन, है ना, या तो ऐसा हो सकता है बेटा केस वन कि हमारा इंक्रीज इन डिमांड जो है, जितना डिमांड में इंक्रीज हुआ उतना ही सप्लाई में इंक्रीज हुआ। ऐसा हो सकता है, जितना डिमांड में इंक्रीज हुआ उतना ही सप्लाई में इंक्रीज हुआ। तो इससे हमारे equilibrium price and equilibrium quantity पे क्या असर पड़ेगा ये हम देख रहे हैं, ठीक है। ये, ये एक केस हो गया। दूसरा केस क्या हो सकता है? दूसरा केस क्या हो सकता है मुझे कोई बता सकता है? दूसरा केस बोलते देखो, बोलते देखो, दूसरा केस बेटा हो सकता है, सुनिए बात ध्यान से, दूसरा केस हो सकता है कि हमारा डिमांड सप्लाई दोनों इंक्रीज हुआ, लेकिन, लेकिन जो है, लेकिन जो है the increase in demand is greater than increase in supply, ठीक है, मतलब डिमांड में इंक्रीज ज्यादा हुआ, सप्लाई में इंक्रीज कम हुआ, समझ में आ रहा है? अच्छा, तीसरा केस क्या हो सकता है बताइए? थर्ड केस, थर्ड केस हो सकता है, थर्ड केस बेटा हो सकता है कि दोनों इंक्रीज हुआ, डिमांड भी इंक्रीज हुआ, सप्लाई भी इंक्रीज हुआ, लेकिन the increase in demand is less than increase in supply. तो ये तीन केसेस यहां पे बन जाते हैं, ये तीन केसेस बन जाते हैं, और इन तीनों के वजह से क्या असर पड़ेगा इक्विलिब्रियम प्राइस एंड क्वांटिटी पे, ये अभी हम देखने वाले हैं। ये समझा क्या बात? और ये समरी मैं क्यों बना रहा हूं ये अभी आपको समझेगा कि समरी सर क्यों बना रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, जल्दी से आएंगे इधर। यस, तो अभी एक बार चेक करो, अगर हम, ये कौन सा केस है? पहला केस है, जितना डिमांड में इंक्रीज हुआ उतना ही इंक्रीज सप्लाई में हुआ, तो क्या होता है इससे, ये हमको देखना है, ठीक है। चलिए तो एक बार चेक करेंगे क्या करना है। सेम डिमांड, पहले आप डायग्राम बनाओ, डायग्राम बना के ही आंसर निकालना है, रट्टा मारेंगे ही नहीं, ठीक है। चलो ध्यान देंगे। चलिए, सो यहां पे सबसे पहले, सबसे पहले डिमांड कर्व बनाया, सप्लाई कर्व बनाया एंड इक्विलिब्रियम बनाया। इतना तो पहले आपको कर लेना है, खत्म। अब हमें क्या बोला है, दोनों इंक्रीज हो रहा, डिमांड कर्व भी बढ़ रहा है, सप्लाई कर्व भी इंक्रीज हो रहा है, लेकिन दोनों में इक्वल इंक्रीज है। तो क्या करते हैं देखो, पहले सप्लाई को इंक्रीज करो, मैंने सप्लाई को इंक्रीज कर दिया, ठीक है, राइटवर्ड शिफ्ट बताया सप्लाई कर्व में। अब डिमांड कर्व में भी राइटवर्ड शिफ्ट बताना पड़ेगा, डिमांड कर्व में भी राइटवर्ड शिफ्ट बताना पड़ेगा, यस और नो? हाँ सर, डिमांड में भी राइटवर्ड शिफ्ट बताना पड़ेगा। तो अब चेक करो क्या हो रहा है, नया इक्विलिब्रियम देखो कहां आ रहा है, हैं? चेक करो क्या हो रहा है, हमारा ये आ रहा है नया इक्विलिब्रियम, ओ सर ये कैसे आपने इंक्रीज किया इक्वल? देखो क्या है ना, जब बोलता ना कि इक्वल इंक्रीज करना है तो जितना डिस्टेंस आप इधर ले रहे हो ना डिस्टेंस, उतना ही डिस्टेंस इधर लेना, तब इक्वल इंक्रीज आता है। समझा ना बात क्या बोल रहा हूं? हाँ, तो अब जो है मेरा ये आ रहा है नया इक्विलिब्रियम। क्या हो रहा है, जो पुराना हमारा प्राइस था ना, जो पुराना इक्विलिब्रियम प्राइस था वही प्राइस अभी भी है, लेकिन जो हमारा इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है ये बढ़ चुका है। ये समझा क्या बोल रहा हूं? हाँ, मतलब प्राइस सेम रहेगा। देखो क्या है, ये देखो प्राइस सेम रहेगा लेकिन क्वांटिटी बढ़ता है। याद करना ही नहीं है, डायग्राम बनाना है। तो इसको वहां पे लिख देते तो एक बार, अगर यहां पे लिख देते तो हम, चलो एक बार इसको यहां पे लिख देते हैं कि इस सिचुएशन में क्या हुआ, कोई बता सकता है मुझे इस सिचुएशन में क्या हुआ? हाँ, ये पहले सिचुएशन में प्राइस हमारी सेम रही, प्राइस रिमेन्स सेम, लेकिन क्वांटिटी हमारा इंक्रीज हुआ। यस और नो, फास्ट मुझे बताएंगे प्लीज क्विकली। ये बात समझ में आ गई कि नहीं बताइए फास्ट जल्दी से। Okay sir, done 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 done, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। चलिए अगला, अब नेक्स्ट देखो ये हो गया, इसको जान अभी हो गया, इसका खत्म है, खत्म, टाटा बाय बाय है ये। तो सेवन हो गया। अब आगे एट वाला देखो, एट्थ, एट्थ वाला देखो क्या बोलता है, बोलता है देखो डिमांड भी इंक्रीज हो रहा, सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा, लेकिन जो है डिमांड में जो इंक्रीज है वो ज्यादा है, मतलब डिमांड में ज्यादा इंक्रीज करो सप्लाई से। इसका मतलब क्या है, डायग्राम से बता रहा हूं, आइए। सबसे पहले क्या करना है, ओरिजिनल डिमांड कर, ओरिजिनल सप्लाई कर बनाना है, ओरिजिनल इक्विलिब्रियम बनाना है, सिंपल। अब डिमांड में इंक्रीज करो लेकिन ज्यादा इंक्रीज, तो डिमांड में ज्यादा इंक्रीज कर रहा हूं, देखो कितना ज्यादा शिफ्ट हो गया डिमांड का, ठीक है। तो डिमांड में ज्यादा इंक्रीज किया और सप्लाई में करो पर थोड़ा सा इंक्रीज करो, तो सप्लाई में एकदम थोड़ा सा इंक्रीज करो, डिमांड जितना नहीं, डिमांड से कम करना है अपने को इंक्रीज, तो सप्लाई में थोड़ा सा इंक्रीज करो। ओ ऐसी बातें हैं क्या? तो हमारा ये नया डिमांड का नया सप्लाई का नया इक्विलिब्रियम मिल गया, नया इक्विलिब्रियम, वहां से डालो डंडी, ये नया इक्विलिब्रियम मुझे मिल चुका है, ये नया इक्विलिब्रियम मुझे मिल चुका है। क्या हो रहा है बताइए, हमारा इक्विलिब्रियम प्राइस बढ़ रहा है, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी भी बढ़ रहा है, खत्म। देखो क्या लिखा है, देखो क्या लिखा है, इसका इफेक्ट देखो, इसका इफेक्ट देखो, इसका इफेक्ट ऑन प्राइस इंक्रीज, इसका इफेक्ट ऑन क्वांटिटी इंक्रीज। याद करना नहीं है, डायग्राम बनाना है, ठीक है। तो इसको लिख दो तो एक बार वहां पे समरी में लिख दो, हमारे समरी में। तो यहां पे मैं लिख रहा हूं कि जब इंक्रीज इन डिमांड ज्यादा होता है इंक्रीज इन सप्लाई से, तो ये भी इंक्रीज होता है, और ये भी इंक्रीज होता है। यस और नो? क्या आप सब ये मानते हैं जो मैं लिख रहा हूं? ठीक है, आगे नेक्स्ट, अगला नेक्स्ट। अब जो थर्ड केस था उसमें वो देखेंगे, मतलब हमारा नाइन्थ सिचु हमारा, हाँ चलो ये वाला पहले देखते हैं, ये वाला जो है हमारा सिचुएशन क्या है कि इंक्रीज इंक्रीज दोनों इंक्रीज हो रहा है, लेकिन अब सप्लाई में इंक्रीज ज्यादा है डिमांड से। बेटा क्या इसको मैं ऐसा भी लिख सकता क्या? अरे राजा मैंने अगर बोला, सुनो ना बात ध्यान से, हाँ मैंने अगर बोला बेटा, हाँ मैंने अगर बोला बेटा कि दीप, मैंने बोला दीप, दीप जो है ये क्रिश से लंबा है, दीप अगर क्रिश से लंबा है, दीप की हाइट क्रिश से ज्यादा है, मतलब क्या है, क्रिश की हाइट दीप से कम है। तो सेम वैसे ही अगर increase in supply, increase in supply is greater than increase in demand, तो क्या इसको उल्टा लिख सकता क्या? Increase in demand is less than increase in supply. क्या ये एक ही बात है क्या राजा? क्या ये दोनों एक ही बात है क्या? मैंने बोला इंक्रीज इन सप्लाई ज्यादा है इंक्रीज इन डिमांड से, क्या इसका यही मतलब है क्या कि इंक्रीज इन डिमांड कम है इंक्रीज इन सप्लाई से? यस और नो? क्या चिल्टू बात है क्या? गंगाधरी शक्तिमान है, हाँ बिल्कुल सचिन, अरे क्या बात है, जब हमारे डायलॉग बोलना चालू कर दिया यार बच्चों ने, क्या बात है, जबरदस्त है ना, जबरदस्त। आइए तो देखेंगे क्या करना है। अब दोनों इंक्रीज करो, फिर से डायग्राम बनाएंगे, कुछ नहीं डायग्राम बनाएंगे, ओरिजिनल डिमांड कर ओरिजिनल सप्लाई कर, डायग्राम बनाएंगे। आ जाओ जल्दी से सुनेंगे बात ध्यान से, प्लीज प्लीज। सप्लाई कर्व को ज्यादा बढ़ाओ, ये देखो मैं सप्लाई कर्व को ज्यादा बढ़ा रहा हूं, मैं सप्लाई कर्व को ज्यादा बढ़ा रहा हूं, ठीक है, और डिमांड को भी बढ़ाओ पर थोड़ा सा बढ़ाओ, सप्लाई जितना नहीं, डिमांड को भी बढ़ाओ पर थोड़ा सा बढ़ाओ। तो इसको मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया, मैंने इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया। क्या ये सिचुएशन है? Increase in supply is more than increase in demand. अच्छा, नया इक्विलिब्रियम कहां पर है? ये है भाई साहब हमारा नया इक्विलिब्रियम। क्या हो रहा है मुझे बताइए, क्या हो रहा है? प्राइस गिर रहा है, क्वांटिटी बढ़ रहा है, खत्म। तो देखो क्या लिखा है, तो देखो क्या लिखा है, प्राइस गिरता है क्वांटिटी बढ़ता है। सर कुछ याद करना ही नहीं है, <laughs> डायग्राम बनाना है। जब ऐसे सवाल आए याद करो ही मत, डायग्राम बनाओ। तो प्राइस को डिक्रीज करो, क्वांटिटी को इंक्रीज करो। आ जाओ इधर समरी में लिखते हैं इस चीज को, इसको यहां पे लिखते हैं। आ जाओ जल्दी से लिखेंगे मेरे साथ, जल्दी से लिखेंगे मेरे साथ। तो थर्ड सिचुएशन में क्या हो रहा है कि हमारा जो है यहां पे प्राइस गिर रहा है लेकिन क्वांटिटी बढ़ रहा है। खत्म। क्या ये बात सबको समझ में आई या नहीं? ये बात सबको समझ में आई या नहीं?
है ना? क्या समझ में आया क्या? क्या आपको समझ में आया क्या? अरे समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? अब, अब मेरी बात, हाँ मेरी बात ध्यान से सुनना है, मैं बहुत धीरे बोल रहा हूं। एग्जाम में ऐसा एमसीक्यू आता है, क्या बोलते हैं एग्जाम में? बोलते हैं, देखो एग्जाम में आपको बोलते हैं, सुनना बात ध्यान से, ठीक है। एग्जाम में आपको कोई एमसीक्यू पूछते हैं, सुनो ना प्लीज, मुझे सुन, तुमको कुछ बोलना है, सुनो तो सही। एग्जाम में बेटा एमसीक्यू पूछते हैं, क्या पूछते हैं सर एमसीक्यू? एग्जाम में बोलेंगे कि, कि स्ट्रॉबेरीज जो है ना, स्ट्रॉबेरीज, स्ट्रॉबेरीज का, स्ट्रॉबेरीज का प्रोडक्शन अच्छा हो रहा है, इसका प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा है, एंड, एंड हॉट वेदर के वजह से, हॉट वेदर के वजह से जो है लोग आजकल स्ट्रॉबेरी को ज्यादा खरीद रहे हैं। इसका क्या असर पड़ेगा स्ट्रॉबेरी के इक्विलिब्रियम प्राइस एंड क्वांटिटी पे? यह सवाल होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है, वो बोल रहे हैं कि स्ट्रॉबेरी का प्रोडक्शन बढ़ रहा है, मतलब स्ट्रॉबेरी का सप्लाई बढ़ेगा। हॉट वेदर के वजह से लोग स्ट्रॉबेरी ज्यादा कंज्यूम कर रहे हैं, मतलब कि इसका डिमांड बढ़ेगा। यस और नो मुझे जल्दी बताएंगे बेटा, यस और नो मुझे जल्दी बताएंगे बेटा। यस सर, इसका डिमांड बढ़ेगा। लेकिन क्वेश्चन में बेटा ये नहीं बताया कि, क्वेश्चन में ये तो बोला, ये तो बोला कि ये इंक्रीज हो रहा, ये भी इंक्रीज हो रहा, लेकिन क्वेश्चन में ये नहीं बताया कि increase in demand equal to increase in supply, increase in demand greater than increase in supply, या increase in demand less than increase in supply, ये तो बताया ही नहीं। मतलब कि क्वेश्चन में सिर्फ इतना बोला है कि ये दोनों इंक्रीज हो रहा है, इसका क्या असर पड़ेगा बताओ। तो हम क्या बोलेंगे यार, जब ये दोनों इंक्रीज हो रहा ना, चेक करो, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तो हमेशा बढ़ रही है, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तो हमेशा बढ़ रही है, लेकिन प्राइस सेम रहती, कभी-कभी, कभी-कभी बढ़ती है, कभी-कभी गिरती है। तो इसका आंसर होता है बेटा, इसका आंसर क्या होता है, सुनना अभी ध्यान से। इसका आंसर होता है कि इक्विलिब्रियम क्वांटिटी विल इंक्रीज, चाहे कुछ भी हो, ये तो इंक्रीज होगी ही, but, but the effect on price, but the effect on price cannot be determined. हम प्रा-, देखो प्राइस भी चेंज होगी, प्राइस बढ़ भी सकती है, प्राइस जो है इंक्रीज भी हो सकती, प्राइस डिक्रीज भी हो सकती, प्राइस बढ़ भी सकती है, हाँ प्राइस बढ़ भी सकती है, डिक-, डिक्रीज भी हो सकती है या सेम भी रह सकती है। हम ये पक्के से नहीं बता सकते, लेकिन क्वांटिटी बढ़ेंगी ये पक्का बता सकते हैं। ये इसका लॉजिक है, जो आप रट्टा मारते थे ना अभी तक, ये इसका लॉजिक है इस चीज का। ये समझ में आ रही बात है क्या बोल रहा हूं, ये लॉजिक है इसका। अब देखो, अब देखो बेटा सवाल क्या आता है, देखिए ये देखो स्ट्रॉबेरी वाला सवाल बता रहा हूं, कहां गया स्ट्रॉबेरी नहीं लाएगा मैं, चलो स्ट्रॉबेरी का छोड़ो दूसरा देखो, चलो जान दो, ये देखो ये वाला देखो, ये टेक्नोलॉजी वाला कंप्यूटर वाला है, सेम सवाल है, चेक करेंगे। स्ट्रॉबेरी वाला नहीं लाया हम, दूसरा लाए, ठीक है। देखो suppose the technology for producing personal computer improves, technology improve हो रही है, मतलब क्या, मतलब कि हमारा सप्लाई बढ़ रहा है। आगे फिर आगे क्या दिया बताइए फास्ट जल्दी से। And at the same time individual discover new uses for personal computer, लोगों को जो है ना नए यूजेस पता चले पर्सनल कंप्यूटर के, इसलिए वो और ज्यादा उसे यूटिलाइज कर रहे हैं पर्सनल कंप्यूटर को। मतलब क्या, मतलब क्या, मतलब कि हमारा डिमांड भी इंक्रीज हो रहा है, लेकिन हमें ये नहीं बताया कि इन दोनों में इक्वल इंक्रीज है या ये ज्यादा है या ये ज्यादा है, ये नहीं बताया हमें क्वेश्चन में। और डायरेक्टली बोलता इसका क्या असर पड़ेगा इक्विलिब्रियम प्राइस एंड क्वांटिटी में, तो हम बोलेंगे भैया देखो, देखो आपने जितना इंफॉर्मेशन दिया ना हमको उसके हिसाब से क्वांटिटी तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन प्राइस का इफेक्ट मैं नहीं बता सकता, इसलिए आंसर ऑप्शन सी है यहां पे। ये आपको क्या लॉजिकली समझ में आ रहा है, ये पॉइंट क्या लॉजिकली समझ में आ रहा है? हम, हम देखो हमारे तीनों केसेस में, हमारे ये तीनों केसेस में चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो, तीनों केसेस में क्वांटिटी तो बढ़ता ही है, लेकिन प्राइस का एग्जैक्ट इफेक्ट नहीं बता पाऊंगा मैं, क्योंकि तुमने क्वेश्चन में हमें ये नहीं बताया ना, क्योंकि तुमने क्वेश्चन में हमें ये नहीं बताया, इसलिए मैं ये नहीं बता सकता एग्जैक्टली। पर ये तो बढ़ेगा ही, क्वांटिटी तो बढ़ेगा ही। ये समझा क्या जोरदार बात है, है ना? बस खत्म हो गया, यही मेन चीज थी बेटा इसमें, अब कुछ भी नहीं बचा, हो गया, बस यही बताना था मेन, अब कुछ नहीं है, आ जाओ। हाँ तो अब हमारा ये वाला देखो, क्या जो चीजें हमारी बेटा यहाँ पे इंक्रीज के साथ हो रही है, क्या यही चीजें डिक्रीज के साथ हो सकती है क्या? क्या यही चीजें डिक्रीज के साथ हो सकती है क्या, मुझे बताइए। है मतलब क्या, मतलब कि अगर मैं इन सबको डिक्रीज डिक्रीज लिख दूं तो, तो फिर क्या होगा, है? अगर मैं यहाँ पे डिक्रीज डिक्रीज लिख दूं तो क्या होगा, ठीक है, तो क्या होगा, राइट। मतलब अगर मैं अब डिक्रीज की बात करूं, मतलब अगर डिमांड एंड सप्लाई दोनों ही डिक्रीज होता है, अगर डिमांड एंड सप्लाई दोनों ही डिक्रीज हो तो, तो वापस से तीन बातें हो सकती हैं। या तो हमारा decrease in demand is equal to decrease in supply, या तो decrease in demand is greater than decrease in supply, या तो decrease in demand is less than decrease in supply. तीन केसेस हो सकते हैं। अब अगर आप इन तीनों का डायग्राम बनाओगे, जो आप होमवर्क करेंगे अब, तो चेक करेंगे आप तीनों में क्वांटिटी डिक्रीज होगी। तो चलो एक बार देख लेते हैं। अब मैं डायरेक्ट आपको ड्रॉ नहीं कर रहा हूं, डायरेक्ट बता रहा हूं। देखिए चलिए एक बार क्विकली देखेंगे। देखो यहां पे जैसे इन्होंने बोला है कि अगर decrease in demand is greater than decrease in supply, तो यहां पे डिमांड को ज्यादा डिक्रीज करो, ये डिमांड कर्व है, इसको ज्यादा डिक्रीज कर दिया और सप्लाई कर्व को कम डिक्रीज किया, तो मेरा नया इक्विलिब्रियम मुझे मिल जाएगा। क्विकली बता रहा हूं ये वाला। तो क्या हो रहा है देखो, यहां पे मेरा प्राइस भी गिर रहा है और क्वांटिटी भी गिर रहा है। चेक करो, यहां पे प्राइस भी गिर रहा है, क्वांटिटी भी गिर रहा है, राइट। तो कब है ये? जब डिमांड में डिक्रीज ज्यादा है। जब डिमांड में डिक्रीज ज्यादा है तो दोनों डिक्रीज है। तो सेकंड केस है वहां पे, जब डिमांड में डिक्रीज ज्यादा है तो हमारा ये भी डिक्रीज ही हो रहा है और क्वांटिटी भी डिक्रीज हो रहा है, राइट। अब आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट दो सिचुएशन बस बचे बेटा, जल्दी से देखेंगे एक बार, क्विकली क्विकली देखेंगे। हाँ, बोलते हैं अगर डिक्रीज इन सप्लाई ज्यादा है तो, सप्लाई में अगर ज्यादा डिक्रीज है डिमांड से तो फिर क्या होगा? तो सप्लाई को ज्यादा डिक्रीज कर दो, आ जाओ यहां पे आप सप्लाई कर्व जो है इसको ज्यादा डिक्रीज करो। अच्छा, तो इसको देखो मैं ज्यादा डिक्रीज कर रहा हूं, मैंने ज्यादा डिक्रीज किया और डिमांड को कम डिक्रीज किया कंपैरेटिवली, तो नया डिमांड, नया हमारा जो इक्विलिब्रियम है वो यहां पे बना। देखो डिमांड गिर रहा है, देखो डिमांड जो है वो गिर रहा है, लेकिन प्राइस बढ़ रहा है। चेक करेंगे क्या यही है क्या, प्राइस बढ़ रहा है डिमांड गिर रहा है, है ना, मतलब क्वांटिटी गिर रहा है, सॉरी, है ना, प्राइस बढ़ रहा है क्वांटिटी गिर रहा है। चेक करो, तो ये वाला सिचुएशन था जब डिक्रीज इन सप्लाई ज्यादा है या डिक्रीज इन डिमांड कम है, तो यहां पे था, यहां पे हमारा प्राइस बढ़ रहा था, प्राइस बढ़ रहा है, तो ये केस में क्या होगा, जब दोनों इक्वल होगा तब क्या होगा, वहां पे प्राइस सेम रहता है।
मतलब कि अगर आपको क्वेश्चन में बोला, मतलब कि अगर आपको क्वेश्चन में बोला, देखो लास्ट जो सिचुएशन है दोनों इक्वल रहा तो decrease in supply is equal to decrease in demand, दोनों इक्वल रहा तो क्या होगा, तो प्राइस जो है वो सेम रहता है लेकिन डिमांड आपका, क्वांटिटी जो है वो आपका गिरता है। ये आप ड्रॉ कर सकते हैं बाद में, चिल्टू बात हमने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो इसका समरी देखो बेटा, समरी अगर आपको क्वेश्चन में बोलते हैं, अगर आपको क्वेश्चन में ऐसा डेटा दिया रहता है कि डिमांड सप्लाई दोनों गिर रहा, डिमांड सप्लाई दोनों गिर रहा है, तो क्वेश्चन में यह नहीं बताया कि सप्लाई ज्यादा गिरा कि डिमांड ज्यादा गिरा कि दोनों में इक्वल डिक्रीज है, वो नहीं बताया, सिर्फ इतना बोला कि दोनों डिक्रीज। तो क्या बोलोगे, देखो इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तो गिरेगा ही गिरेगा, लेकिन प्राइस जो है ये बढ़ भी सकता, गिर भी सकता, सेम भी रह सकता। मतलब मैं प्राइस का इफेक्ट नहीं बता पाऊंगा, प्राइस का इफेक्ट नहीं बता पाऊंगा। और अगर क्वेश्चन में बोला कि डिमांड एंड सप्लाई दोनों बढ़ रहा है तो इक्विलिब्रियम क्वांटिटी तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन प्राइस बढ़ भी सकता, गिर भी सकता, सेम भी रह सकता, प्राइस का इफेक्ट नहीं बता पाऊंगा। क्या ये लॉजिकली समझ में आया या नहीं मुझे बताएंगे? क्या ये लॉजिकली समझ में आया कि नहीं आप मुझे बताइए फास्ट। पक्का यही सवाल मेजरली बेटा इस यूनिट से आते हैं। देखो ये भी एक बार सवाल पढ़िए क्या लिखा है, देखो जल्दी से। अच्छा बेटा सारे सिचुएशन हो चुके खत्म, हाँ हो गया है खत्म यूनिट, इतना ही था। एमसीक्यू करो। Assume that consumer income and number of seller in the market of good A both decrease. Consumer का इनकम गिर रहा है, कंज्यूमर का इनकम गिर रहा है तो डिमांड जो है ये डिक्रीज होगा। नंबर ऑफ सेलर कम हो रहे हैं मार्केट में तो डिक्रीज होगा बेटा सप्लाई भी। तो पूछा है हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं इक्विलिब्रियम का। क्वेश्चन में ये नहीं बोला कि डिमांड ज्यादा डिक्रीज हो रहा कि सप्लाई ज्यादा डिक्रीज हो रहा कि दोनों में इक्वल है, ये क्वेश्चन में नहीं बताया है। तो हम सर्टनटी के साथ क्या बता सकते हैं, अगर दोनों डिक्रीज हो रहा है तो क्वांटिटी तो गिरेगा ही गिरेगा। तो आंसर है ऑप्शन डी। मैं ये पक्का बता सकता हूं, लेकिन प्राइस का जो इफेक्ट होगा, प्राइस का जो इफेक्ट होगा वो मैं नहीं बता पाऊंगा। क्यों नहीं बता पाऊंगा? क्योंकि आपने ये मेंशन नहीं किया ना क्वेश्चन में, इसलिए। ये पक्का सबको समझ में आया?
ये पक्का सबको समझ में आया? क्या जबरदस्त बात है ना बेटा, क्या जबरदस्त बात है, राइट। चलिए तो ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये वाला देखो, हाँ ये तो ठीक है, ये तो आपको ड्रॉ करके निकालना पड़ेगा, ठीक है, ये तो आप ड्रॉ करके निकाल सकते हैं। अगर increase in demand is more than increase in supply तो क्या होता है, है ना, increase in demand is more than increase in supply, है ना। तो हमारे कहां पर था ये इंक्रीज, हाँ ये वाला है वो, इंक्रीज इन डिमांड अगर ज्यादा है इंक्रीज इन सप्लाई से तो क्या होता है, दोनों इंक्रीज होता है, प्राइस एंड क्वांटिटी। तो आप ये ड्रॉ करके करेंगे, रट्टा नहीं मारेंगे, ड्रॉ करके करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, दोनों ही आपका, यस, इसमें क्या होता है बेटा बोलो, आपका दोनों ही आपका इंक्रीज होता है, equilibrium price and quantity both will increase. यहां पे क्वेश्चन में दिया है ना कि दोनों में चेंज है, कौन सा ज्यादा कौन सा कम है, इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट है ना, खत्म, मजे कीजिए बेटा, Economics Chapter 4 Unit 2 खत्म हो चुका है। मतलब चैप्टर 4 जिससे बच्चे डरते हैं उसके 2 यूनिट खत्म। सो गाइज आई होप कि आपको मजा आया होगा हमारे आज के इस वीडियो में। जबरदस्त तरीके से हमने हमारे टॉपिक को कवर किया है। एंड दोस्तों अभी जो है यहाँ पे Unacademy का बिगेस्ट दिवाली गिव अवे आ रहा है, 25% ऑफ आपको मिलेगा Unacademy पे। अगर आप ये कोड को यूज करते हैं Subscription लेने के लिए, ये CA Foundation plus 6 months and above वाले Subscription के लिए है। अगर आप फाउंडेशन का Subscription लेना चाहते हैं तो एग्जैक्टली ये कोड यूज करना है, और इंटर के Subscription के लिए एग्जैक्टली ये कोड आपको यूज करना है। ये ऑफर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर 2022 तक ही वैलिड है, तो 25% ऑफ मिल रहा है। जबरदस्त चीज है, आप जरूर Unacademy का Subscription ले सकते हैं। So thank you so much guys. And जो है ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर के बाद आप वापस से MVSIR कोड यूज कर सकते हैं Subscription के लिए। एंड आप जो है मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy ऐप पे, हमारे कम्युनिटी टैब को जरूर ज्वाइन करें। साथ ही साथ मेरे जितने भी फ्री सेशंस हैं वो मैं अपलोड कर देता हूं यहाँ पे B I T dot L Y slash M V sir academy, ये मेरे वीडियो लाइब्रेरी की लिंक है, ठीक है। एंड जो है जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, कमेंट करके बताना कि आप सब, आपको मुझसे बढ़ के कैसा लगा है। So thank you so much guys, अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, क्योंकि हम हमारे पेरेंट्स के बिना कुछ भी नहीं है। Thanks guys, bye bye, मिलते हैं अगली वीडियो में।